Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. तो आज हम लोग Solution करने जा रहे हैं केम डीटीएस NEET 2021 का नंबर है 9, और इसमें क्या है, carbonyl compound, acid and its derivative, N containing, polymer, biomolecule, chemistry in everyday life. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है चैप्टर, क्योंकि यहाँ से आया होगा आपके बहुत सारे नेम रिएक्शन और यहाँ से भी। तो एनसीईआरटी बेस्ड ही पेपर बनाया गया था, जहाँ जितने एनसीईआरटी में रिएजेंट हैं उनको लेते हुए कुछ मैकेनिज्म के भी क्वेश्चन डायरेक्ट भी उसमें आपको मिले होंगे। तो एक एक करके पहले इसका Solution देखते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है कि जनरल फार्मूला ऑफ अमीन। तो इसका सीधा सा ये है, जैसे कोई अमीन ले लो, जैसे मान लो हमारे पास है C H three N H two, C H three N H two, तो इसको कंडेंस कर लो। जब कंडेंस करोगे तो ये क्या आएगा, सी एच फाइव एन, ठीक है। अब यहां से इसमें मिला लो, ठीक है। अगर n की वैल्यू 1 है तो h कितना होना चाहिए, 3। अगर यहां पर n की वैल्यू क्या है 1, तो h कितना हो गया, 2 प्लस 3 5 n। तो ये वाला देखो सेटिस्फाई कर रहा है। इसमें आप देख सकते हो अगर c की वैल्यू 1 रखोगे तो h की वैल्यू 2 आनी चाहिए, n की वैल्यू 1, जो कि हमारा फॉर्मूला सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। इस वाले में अगर c की वैल्यू 1 रखो आप तो h की वैल्यू हमें क्या चाहिए, 5 चाहिए, जो कि हमें मिलेगी नहीं। N तो चलो मिल जाएगा। सेकेंड वाले में अगर c की वैल्यू C1 है ना, तो C यहाँ n क्या है, नंबर ऑफ कार्बन, तो C नंबर ऑफ कार्बन यहाँ पे कितने हैं, 1, 1 रख दिया। H यहाँ पे 2 और यहाँ पे H 4 हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, N हो जाएगा। तो कुल मिलाकर एक सिंपल अमीन के जनरल फॉर्मूले को कौन सेटिस्फाई कर रहा है, ओनली थर्ड, ठीक है। आप जरूरी नहीं कि यही लेंगे, आप कोई दूसरा ले लो, जैसे ये ले लो C two H five N H two, तो देखो इसको कंडेंस करो तो C2 हो जाएगा H seven N। अब देखो इसको कौन जनरल फार्मूला सेटिस्फाई, अगर नंबर ऑफ कार्बन 2 रखते हैं तो हाइड्रोजन हमें 7 चाहिए, वो किस में आएगा, देखो इसी में आएगा। नंबर ऑफ कार्बन 2 रखो तो हाइड्रो कितना हो जाएगा ये 4 और 3 कितना होगा 7 एन। तो कुल मिला के ये फॉर्मूला ही हमारे एमीन को सेटिस्फाई कर रहा है। ओके, तो आंसर कौन सा चला जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट, इसके बाद है minimum number of carbon required to show metamerism, two degree amine भी होना चाहिए। तो टू डिग्री अमीन का मतलब है कि ये तो हमें रखना ही पड़ेगा टू डिग्री। अब मेटामेरिज्म का मतलब होता है कि फंक्शनल ग्रुप क्या हो, सेम होना चाहिए, और उनके दोनों साइड क्या हो, डिफरेंट हो, ऐसे समझ लो स्ट्रक्चरली डिफरेंट हो दोनों साइड, अगर एक दूसरे से, जरूरी नहीं कि दोनों साइड, कोई एक साइड या दोनों साइड। जैसे अगर मैं यहां पे टू कार्बन का लेता हूं बीच में करने के लिए, तो क्या इसका कोई दूसरा स्ट्रक्चर पॉसिबल है जिसमें ये two degree amine functional group same रहे? अगर आप इसको खिसकाओगे यहां से यहां कहीं इधर उधर लगा दिया, जैसे मान लो ये लगा दिया, जैसे मान लो ये लगा दिया एन एच, यहां पर सी लगा दिया, तो यहां बैलेंस करने के लिए टू लेना पड़ेगा। ये टू डिग्री था, टू डिग्री से ये क्या हो गया, वन डिग्री, तो इसका मतलब टू कार्बन का two degree amine as a functional group conserve रखते हुए हमें कोई दूसरा स्ट्रक्चर नहीं मिलेगा। तो तीन थ्री कार्बन से देख लेते हैं, थ्री कार्बन से देख लेते हैं। ये टू डिग्री अमीन हमें फंक्शनल ग्रुप कंजर्व रखना है, उसको रखते हुए कोई दूसरा स्ट्रक्चर इसका पॉसिबल है? नहीं आएगा। आप इसको यहां इसके बीच में डालोगे ना, सेम ही हो जाएगा। तो फोर कार्बन पे देखते हैं, फोर कार्बन पे ये हो गया। अब ऐसा कुछ देखो, ये टू डिग्री अमीन है, एक तरफ इथाइल, इधर भी इथाइल है। अब इसमें हम ये कर सकते हैं कि अगर मैं इसको ऐसे बना दूं तो अभी भी देखो बच्चे टू डिग्री अमीन ही है, केमिकल फार्मूला अभी भी सेम है, लेकिन इस ग्रुप, इस बाईवेलेंट फंक्शनल ग्रुप की दोनों साइड क्या सेम अटैचमेंट है या सेम स्ट्रक्चर है? नहीं है। देखो पहले इधर इथाइल इथाइल था, अब इधर मिथाइल हो गया, इधर आइसोप्रोपाइल हो गया। तो देखो फंक्शनल ग्रुप सेम होना चाहिए मेटामेरिज्म के लिए, और दोनों साइड उस सेम फंक्शनल ग्रुप के दोनों साइड या किसी एक साइड स्ट्रक्चरली वो क्या होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए, ठीक है। तो वो मेटामर है। तो देखो खैर इसमें तो दोनों साइड ही स्ट्रक्चरली क्या हुआ, डिफरेंट, केमिकल फार्मूला सेम ही है, फंक्शनल ग्रुप सेम। तो मिनिमम कितना कार्बन चाहिए आपको, फोर कार्बन चाहिए। Okay, next, correct IUPAC name orthotoluidine. Orthotoluidine देखो ये होता है, ऑर्थोटॉलुइडीन ये हो गया।
C H three N H two. तो इजी सा बिल्कुल है, नंबरिंग तो आप यहां से ही करोगे, 1 2 3 4 5 6। तो क्या हो गया, टू मिथाइल, टू मिथाइल क्या हो जाएगा, एनिलीन। ये नंबरिंग है, aniline, 2 methyl aniline. Easy सा है, आंसर कौन सा चला जाएगा, second. Next, which type of isomerism does not show by C4H11N? 4 carbon का है, इसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन आप निकाल कर देखो 0, इसका मतलब इसमें कोई भी पाई बॉन्ड या रिंग नहीं बनेगा, स्ट्रेट चेन बनेगा। तो क्या क्या स्ट्रक्चर पॉसिबल हो सकते हैं, देखो C bond C N H two 1 degree amine, या आप ऐसे भी बना सकते हो, ये भी पॉसिबल है, बनाने का तरीका आपको पता ही है। या देखो ऐसे भी बना सकते हो, ये हो गया। <clears throat> पहले मैं 1 डिग्री अमीन पे चल रहा हूं, 1 डिग्री अमीन, 1 डिग्री अमीन इसके कितने पॉसिबल हैं, 4, ठीक है। अब 2 डिग्री अमीन देखो, 2 डिग्री अमीन के लिए ऐसे हो सकता है, या 2 डिग्री अमीन ऐसे हो सकता है, या 2 डिग्री अमीन ऐसे हो सकता है, ठीक है। तो 2 डिग्री अमीन भी इसका पॉसिबल है। 3 डिग्री अमीन, 3 डिग्री अमीन के लिए 4 कार्बन का ये पॉसिबल है, सॉरी 3 डिग्री अमीन था ये, 3 डिग्री अमीन के लिए 3 डिग्री अमीन, 3 डिग्री अमीन भी पॉसिबल है। इसका कोई दूसरा स्ट्रक्चर नहीं आएगा, आप चाहे तो बना सकते हैं। तो अब आप देखो मेटामर, देखो मेटामर है कि नहीं है, सेम फंक्शनल ग्रुप, इधर मिथाइल मिथाइल, बट इधर स्ट्रक्चरली डिफरेंट है कि नहीं है, तो मेटामर हो सकता है। फंक्शनल आइसोमर आप जानते हो 1 degree 2 degree 3 degree amine considered as functional isomer, तो फंक्शनल आइसोमर भी है। चेन आइसोमर देख लेते हैं, देखो जैसे यही ले लो, इसको इसको ले लो, इसमें चेन वन टू थ्री की बनी है, इसमें चेन कितने की बनेगी, वन टू की बनेगी या वन टू की बनेगी, तो चेन आइसोमर हो गया। और टॉटोमर नहीं हो सकता, टॉटोमर नहीं हो सकता, क्योंकि टॉटोमर के लिए क्या होना चाहिए, सी एक मल्टीपल बॉन्ड जेड अपने से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा होना चाहिए, और इसके पास अल्फा कार्बन होना जरूरी है, अल्फा कार्बन होना जरूरी है, अल्फा या कॉन्जुगेटेड में गामा, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है इसमें, ऐसा नहीं है कि कोई मल्टीपल बॉन्डेड कार्बन एटम है जो अपने से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा है, ऐसा कहीं स्ट्रक्चर में आ रहा है? क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि इसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हमने कितना निकाल रखा था, जीरो, तो ये मेटा टॉटोमेरिज्म तो हो ही नहीं सकता। बाकी आपके सामने है। यस, तो आंसर कौन सा चला जाएगा इसका, नॉट शोन बाय नॉट कौन सा हो जाएगा, टॉटोमेरिज्म। नेक्स्ट चलते हैं, which one is best method for the conversion of nitrobenzene to aniline. तो देखो नाइट्रोबेंजीन एनिलीन, नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन तो ये भी बना देगा, ये तो बनाता ही नहीं है नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन, एजो कंपाउंड बना देता है, एजो, एजो या, अ, हाइड्रा, हाइड्रा कंपाउंड बनाता है। इसमें देखो ये भी, ये भी बना देगा एनिलीन, ये भी एनिलीन बना देगा, एनिलीन तो तीनों ही बना देंगे। Best कौन सा है? Best ये वाला है, इट इज Best. क्यों Best है? क्योंकि आप जानते हो Fe HCl से रिएक्ट करके क्या बनाता है, FeCl2 और हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस तो क्या करती है, इसको रिड्यूस कर रही है, और FeCl2 ना, FeCl2 hydrolyse होकर, हाइड्रोलाइज होकर फिर से HCl दे देता है। तो रिसाइकल हो सकता है कि नहीं हो सकता है? तो हमें यहां पर जो HCl चाहिए वो वेरी लेस अमाउंट में चाहिए, क्योंकि वो हाइड्रोलाइज होके वापस से HCl को दे देता है। कौन? FeCl2। इसीलिए ये सही मेथड है। ओके, बाकी पे चलते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है which one give better yield of amine. Better yield of amine, तो आप जानते हो अमोनिया के साथ NH3, NH3 क्या होता है ना, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री है। एल्किल हैलाइड क्या है? Alkyl halide.
Ammonia alkyl halide 1 degree 2 इसके साथ तो देता है SN2, यहां भी SN2 हो जाता है, बट अगर 3 डिग्री हो ना तो E2 mechanism, क्योंकि 3 डिग्री आप जानते हो SN2 तो देता नहीं है। तो देखो ये तो गया, ये 3 डिग्री है, तो इसके साथ अमीन कैसे बनेगा, अमीन कैसे बनेगा, जैसे SN2 ये गया यहां से, मान लो देखो ये 1 डिग्री है, ये गया, अमोनिया क्या करेगा, बैक साइड से अटैक कर देगा यहां पे इस पॉइंट पर, तो ये क्या देखो बन रहा है, ये NH2 बन जाए। अब ये वाला जो है ना, ये कितना डिग्री है, 3 डिग्री, 3 डिग्री SN2 तो देता नहीं, तो ये एलिमिनेशन प्रोडक्ट दे देगा। मेजर प्रोडक्ट जो आएगा इसका वो क्या आ जाएगा, एलिमिनेशन। उसी तरह से अब देखो ये 2 डिग्री तो देता है SN2 से, बट दिक्कत यह है कि इसमें हमने क्या डाल रखा है, एक्सेस, और एक्सेस जब अमोनिया होता है ना तो 4 degree quaternary ammonium salt as a major बनता है, quaternary ammonium salt salt as major, quaternary ammonium salt as a major दे देगा। इस वाले में देखो, इसमें दिक्कत यह है कि वैसे तो देखा जाए तो ये भी 1 डिग्री है, बट दिक्कत यह है कि ये है बेस और ये है एसिड, ये फट से क्या करेगा, एसिड बेस रिएक्शन कर देगा, क्योंकि पहले तो एसिड बेस फास्ट होता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन से, तो पहले यहाँ पे क्या हो, अमोनियम, अमोनियम आयन बना देगा, कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट का सॉल्ट बन जाएगा अमोनियम के साथ। तो ये 3 डिग्री है इसलिए वो एलिमिनेशन प्रोडक्ट को सपोर्ट करेगा SN2। देखो ये 1 डिग्री था, ये 1 डिग्री था, ठीक है, सपोर्ट कर दिया SN2 को, और ये निकला यहां से NH2 group अमीन बना दिया। यहां 2 डिग्री है, ये भी सपोर्ट करता है, बट दिक्कत यहां है कि यहां पे एक्सेस में डाल दिया, एक्सेस में डाल दिया तो बार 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 रिएक्ट करके। अब आगे देखो, एक्सेस में डालने से इसमें क्या हो सकता है, एक्सेस में ये है, ये वाला, ये एक्सेस में अगर है, एक्सेस में दोस्तों इसके रहने से वैसे देखा जाए तो ये पार्ट ना यहां पे होना चाहिए, यहां पे होना चाहिए एक्सेस, एक्सेस यहां पे होना चाहिए। अगर एल्काइल हैलाइड एक्सेस में होता है तो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बनता है। अमोनिया अगर एक्सेस में है तो प्राइमरी अमीन ही मेजर प्रोडक्ट बनता है। बट दिक्कत ये है कि ये 2 डिग्री है और ये वाला कौन सा है, 1 डिग्री, तो वो कह रहा है कौन बेटर यील्ड देगा 1 डिग्री का। फिर से सुन लो, ये 3 डिग्री है, ये तो गया, यहां एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, ये खत्म हो गया। अब 1 डिग्री भी दे सकता है। एक बार मैं इसको हटा के फिर से बता देता हूं।
ये थ्री डिग्री है, ये खत्म। यहां हो जाएगा एसिड बेस रिएक्शन, ये गया। अब ये वन डिग्री है, ये भी दे सकता है, ये टू डिग्री है, ये भी दे सकता है। अमोनिया एक्सेस में है तो यहां भी ये गया, ये गया यहां से, ये देखो NH2 यहां पे, ये लोन पेयर से अटैक यहां पर होगा इस पॉइंट पर। वैसे ही ये एक्सेस है, अमोनिया अगर एक्सेस में होता है तो प्राइमरी अमीन ही देता है, तो ये इधर गया, ये इधर गया, तो इसमें भी मेजर प्रोडक्ट जो हमारा बनना है ना वो NH2 ही बनना है। अब आप देखो मैकेनिज्म किसके थ्रू जा रहा है, SN2। अब ये वन डिग्री है और ये टू डिग्री है, तो बेटर कौन देता है SN2, one degree, इसलिए आंसर कौन सा बेटर कौन सा चला जाएगा हमारा, बेटर कौन सा चला जाएगा, ये सेकंड आंसर चला जाएगा। This is second answer. Yes. Next, how many of the following reaction can give can give one degree amine, one degree amine. तो देखो ये पहला देखो, ये बेस है और ये क्या है, एसिड। एसिडिक हाइड्रोजन यहां पे H है, तो ये फट रिएक्ट करके ये क्या बना देगा, एसिड बेस रिएक्शन होकर क्या बन जाएगा, NH2। H plus यहां से निकाला, H plus लिया, OH माइनस वाटर बन जाएगा, ये बन बचेगा क्या, RNH2। ये देखो रिड्यूसिंग, यहां क्या हो रहा है, रिडक्शन। तो आप जानते हो sodium metal based reducing agent है, सोडियम इथाइल अल्कोहल, या इसमें आप लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड भी डाल सकते थे। तो साइनाइड का क्या बना देता है, प्राइमरी अमीन बना देता है, CH2NH2। हाँ, अगर इसमें DIBAL डालते हैं तो एल्डिहाइड दे देता है, और NaBH4 इससे रिएक्शन नहीं करता। सिलेबस के अकॉर्डिंग जो रिड्यूसिंग एजेंट हमें पढ़ने हैं उनकी मैं बात कर रहा हूं। Again lithium aluminium hydride strong reducing agent है, ये भी अमाइड को भी क्या करता है, अमीन में बदल देता है, RCH2NH2। इसमें देखो ये वन डिग्री, यहां पे क्या लिखा, कैन, कैन तो हो ही सकता है भाई। अभी ये Cl यहां से निकला, NH3 वहां पे अटैक किया तो क्या बनेगा, C2H5NH2। Possibility तो है ही, पॉसिबिलिटी तो है ही।
अब आप देखो इधर से, जैसा कि हमने बताया कि इस पर F E H C L, N I H two, S N H C L का रिएक्शन कराएंगे तो ये भी क्या देगा, प्राइमरी अमीन देगा, एन एच टू प्राइमरी अमीन। ये कौन सा रिएक्शन है, Hofmann, Hofmann bromamide, bromamide reaction. Hofmann bromide reaction क्या करता है, it is degradation process. Degradation का मतलब जितना कार्बन होता है उससे कम का प्राइमरी अमीन देता है। तो अब वो कम कहां से होता है, यही होता है। इसको हटाओ, NH2 को जोड़ दो, तो उसको हटाया हमने और NH2 जो बचा उसको जोड़ दिया। तो ये भी कितना है, 1 डिग्री, ये भी कितना है, 1 डिग्री। तो अब आप देखो कि ये 1 डिग्री दिया, ये 1 डिग्री दिया, ये 1 डिग्री दिया, ये भी 1 डिग्री दिया, ये भी 1 डिग्री दिया, ये भी 1 डिग्री दिया, एक बचा हुआ है। इसको मैं साफ करके उसको देख लेते हैं। ये बचा हुआ है, ये सब 1 डिग्री दे रहे हैं, ये सब 1 डिग्री दे रहे हैं। अब ये आर एन सी है, आइसोसाइनाइड। तो आर एन सी, आर एन सी का दोस्तों जब हाइड्रोलिसिस करते हैं एच थ्री ओ पॉजिटिव तो क्या देता है, R N H two plus H C O O H, ये भी दे देता है, हाँ ठीक है। R N H two plus, ये भी क्या दे दिया, ये भी 1 डिग्री अमीन देखो दे दिया, सभी 1 डिग्री अमीन दे रहे हैं। तो कितने 1 डिग्री अमीन हुए हमारे पास, 1 2 3 4 5 6 7। आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट, सारे ही 1 डिग्री अमीन दे। तो देखो अब ये जितने हमने रिएक्शन इसमें डाले हुए हैं ये सब एनसीईआरटी बेस्ड हैं। अब जैसे एक क्वेश्चन में इतने क्वेश्चन पूछ दिए, ठीक है, तो उससे क्या हो जाता है कि आपका एक क्वेश्चन से इतना सारा क्वेश्चन एक साथ ही हो गया, उसको फोकस करके पेपर रखा गया था। नेक्स्ट देखते हैं, which amine can not be prepare by Gabriel phthalimide reaction. तो गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन में आप देखे होंगे, गैब्रियल थैलीमाइड, पहले इसमें क्या डालते हैं, के ओ एच, ठीक है, और तो ये क्या बना देता है, double bond O double bond O. पहले देखो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव। अब यहां से आर एक्स लेते हैं और ये किस टाइप का रिएक्शन होता है, एस एन टू टाइप का होता है, ठीक है। तो <clears throat> ये क्या बना देता है, एन आर, ये डबल बॉन्ड ओ है। फिर इसको हाइड्रोलाइज कर देते हैं, हाइड्रोलाइज कर देते हैं, तो क्या बना देता है, आर एन एच टू, बाकी थैलिक एसिड बन जाता है, थैलिक एसिड। तो देखो जो यहां हमने आर लिया था उसी का प्राइमरी अमीन बना है, और ये किस मैकेनिज्म के थ्रू जाता है, एस एन टू। अब आपको याद होगा कि एस एन टू, जैसे देखो ये आर, अगर इसका बनाना है तो आर ये रखना पड़ेगा ना, और क्या दे रहा है ये वन डिग्री दे रहा है। अगर इसको बनाना है तो आर ये रखना पड़ेगा, वन डिग्री अमीन, जबकि ये क्या है टू डिग्री है, तो ये तो गया, टू डिग्री तो देता ही नहीं है, वन डिग्री है। अब ये है और ये है, अगर मैं इसकी जगह आर रखूं, ये हमारा आर था, ये आर था, तो यहां क्या था हेलोजन, ये पूरा पार्ट क्या है आर। अब आप जानते हो ये बेंजाइल हैलाइड टाइप का हो गया, बेंजाइल हैलाइड, और बेंजाइल हैलाइड एस एन वन भी देता है और एस एन टू भी देता है, मतलब ये आर हो सकता है, ये आर हो सकता है, ये आर हो सकता है। अब इसका देखते हैं क्या ये आर हो सकता है, तो देखो C H two double bond C H X, this is vinyl halide. तो आप जानते हैं हेलो बेंजीन, विनाइल हैलाइड। अब ये देखो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, तो यहां क्या है पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर, तो एस एन टू रिएक्शन नहीं देता। एराइल हैलाइड जैसे क्लोरोबेंजीन है, क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन भी एस एन टू रिएक्शन नहीं देगा। रीजन क्योंकि ये क्या है रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, तो पार्शियल डबल तो टूटेगा कैसे, कोई हीट तो दिया नहीं है हमने। तो आर हम ऐसा नहीं ले सकते यहां पे जो एस एन टू रिएक्शन नहीं देता है, सीधी सी बात है। तो कौन सा नहीं ले सकते, देखो ये तो टू डिग्री अमीन था इसलिए ये तो देगा ही नहीं। दूसरा ये आर तो ले सकते हैं लेकिन ये आर नहीं ले सकते क्योंकि ये आर एस एन टू में नहीं जाएगा। तो, तो फिर से एक बार मैं टिक कर दे रहा हूं आंसर। तो कौन कौन सा नहीं, अच्छा नहीं पूछा है, कैन not, can not में वन क्यों नहीं दिया, क्योंकि वो आर हम आर की जगह हम ये नहीं लिख सकते, मतलब विनाइल अमीन हम प्रिपेयर नहीं कर सकते, एनिलीन प्रिपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि एनिलीन प्रिपेयर करने के लिए हमें ये आर लेना पड़ेगा, ठीक है, और वहां भी रेजोनेंस होगा। तो ये वाला ले सकते हैं क्योंकि यहां जो लोन पेयर है वो कोई रेजोनेंस में तो है नहीं, तो आराम से यहां से निकल जाएगा। ये टू डिग्री अमीन था इसलिए नहीं बनेगा ही नहीं टू डिग्री अमीन। वन डिग्री ये जरूर बना है, बट दिक्कत यह है कि जब इसका आप आर इसको लेके हेलोजन लगाओगे तो सी और हेलोजन के बीच में पार्शियल डबल बॉन्ड आ जाएगा जो कि एस एन टू में नहीं जाएगा। तो can not be prepare, तो फर्स्ट और सेकेंड दोनों आ गया। तो आंसर कौन सा चला जाएगा हमारा फोर, आंसर कौन सा चला जाएगा हमारा फोर। नेक्स्ट, इसमें how many type of aromatic amine can be obtained by the reaction of, by the reaction of, ये कौन सा रिएक्शन है? Hofmann, Hofmann bromamide, Hofmann bromamide reaction. तो अभी बताया था इट इज डिग्रेडेशन प्रोसेस। कैसे डिग्रेडेशन हो रहा है? C double bond O N H two है। तो बताया था ना कि ये यहां से मूव करता है और जो बचा वही जुड़ता है आपस में। तो होता क्या है ना, इंट्रामोलिकुलर माइग्रेशन होता है इसमें। पूरा मैकेनिज्म बताने, बताने का तो भाई देखिए उतना टाइम नहीं है, तो ऐसे बोल दे रहा हूं डायरेक्ट। इंट्रामोलिकुलर, ये हटता है, इंट्रामोलिकुलर माइग्रेशन होता है, मतलब जिसका ये है वही अपने वाले ही एन से जाके जुड़ेगा। ये CO हटेगा और ये NH2 अपने वाले ही बचे हुए एराइल या एल्काइल ग्रुप से जुड़ेगा। That is intramolecular, inter नहीं होता है। तो देखो इसका इसके साथ एक अमीन तो ये बनेगा प्राइमरी अमीन NH2 ये 14, और इसका इसके साथ कौन सा बन जाएगा D N H two fifteen, इसका अपने के साथ, इसका अपने के साथ। अब तो दिस इज इंट्रामोलिकुलर, अंदर अंदर ही लिंक होता है। और तो देखो इसका इस एन के साथ नहीं जुड़ेगा, ये एराइल इस एन के साथ नहीं जुड़ेगा, फिर तो माइग्रेशन इंटर हो जाएगा ना, इंटरमॉलिक्यूलर। इंटरमॉलिक्यूलर नहीं होता है इसमें, क्या होता है इंट्रामॉलिक्यूलर, अंदर अंदर ही माइग्रेशन होता है। तो जिसका एमाइड है उसी का ही एमीन बनेगा, क्रॉस नहीं बनेगा कभी कभी। तो फिर कितने पॉसिबल हैं? ओनली टू, एक इसका एक इसका, टू डिफरेंट। तो आंसर कौन सा चला जाएगा हमारा? फोर। यस, और ध्यान रखना it is Hofmann bromamide reaction, तो there is a intramolecular migration, यही माइग्रेट करता है और इनसे जाके जुड़ता है। तो rate of reaction depend upon the migratory behaviour. जैसे, जैसे, जैसे मान लो हमारे पास है C two H five C double bond O N H two, ये हॉफमैन ब्रोमाइड में जा सकता है। और एक मान लो ये है हमारे पास C double bond O N H two, ये भी हॉफमैन ब्रोमाइड जा सकता है। ये ए हो गया और ये बी हो गया। कह दिया कि किसका हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन का रेट फास्ट होगा, तो मैंने कहा कि ये तो हटेगा और इंट्रामोलिकुलर माइग्रेशन होगा, तो ये जाकर जुड़ेगा इससे, ये अपने वाले से जाकर जुड़ेगा।
अब माइग्रेटरी बिहेवियर किसका फास्ट होता है? सबसे फास्ट होता है एच का जनरली, फिर उसके बाद किसका होता है? फेनाइल, फिर उसके बाद होता है एल्काइल। तो phenyl is have more migratory behaviour than alkyl, तो इसका माइग्रेशन फास्ट होगा एज कंपेयर टू this. जिसका माइग्रेशन फास्ट होगा उसी का जल्दी बनेगा। तो यहां से रेट का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है हॉफमैन ब्रोमाइड का। It depend upon the migratory behaviour. Next पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एथिलिडीन क्लोराइड। एथिलिडीन क्लोराइड देखो ये होता है C H three C H C L C L, ethylidene chloride. आप सी एन का रिएक्शन करा दो, एन ए सी एन, ये बन जाएगा सी एच थ्री, एथेनॉलिक है तो सी एन सी एन, ठीक है, एस एन टू टाइप का हो गया। अब हाइड्रोलाइज करो, एच थ्री ओ पॉजिटिव। आप जानते हो साइनाइड का जब हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या देता है ये? सी ओ ओ एच देता है, तो दो हो जाएगा C O H, C H three C H two C O O H C O H, ये हो गया। उसके बाद देखो हीट भी किया है तो अल्फा, ये अल्फा कार्बन है, ठीक है। तो ब्रेड रूल आप जानते होंगे, Bredt's rule, Bredt's rule, Bredt's rule क्या कहता है कि अगर अल्फा पर अल्फा डाई कार्बोक्सिलिक एसिड है या ऐसा कुछ आ जाए, देखो ऐसा आ जाए सी ओ एच बीटा कार्बोनिल हो, अल्फा ये यहां पर बीटा पर कार्बोनिल लगा हो, अल्फा के साथ कार्बोनिल ग्रुप लगा हो, अल्फा के साथ कोई सी एन लगा हो, अल्फा के साथ एन ओ टू लगा हो, अल्फा के साथ सी ओ एच लगा हो, तो हीट करने पर ये सी ओ टू गैस निकाल देते हैं, डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है। तो जब इनका हीट करोगे ना, इनको हीट करोगे तो माइनस ऑफ क्या हो जाएगा, सी ओ टू, तो बचेगा क्या, C H three C H two C O H, ये बचा। ब्रेड्स रूल ये कहता है। अब क्या कहना है, तो कह रहा है for the reaction here B is, ये बी, बी हमारा ये आ गया, ये हमारा बी आ गया, ये तो ऐसा ही था, ये बी आ गया। अब बी के लिए कह रहा है ये होमोलॉग ऑफ कैप्रोइक एसिड है। कैप्रोइक एसिड क्या होता है, C H three C H two four C O H, hexanoic acid.
हेक्सेनोइक एसिड को कैप्रोइक एसिड भी बोला जाता है। तो होमोलॉग क्या होते हैं? जिनका फंक्शनल ग्रुप क्या होना चाहिए? सेम, बाकी उसमें स्ट्रक्चरल डिफरेंट डिफरेंस हो या मोलर मास का डिफरेंस हो। क्या होना चाहिए? होमोलॉग कैसे देखने का सिंपल सिंपल तरीका कि फंक्शनल ग्रुप सेम होना चाहिए, बाकी उसमें स्ट्रक्चरल डिफरेंस हो या मोलर मास का डिफरेंस हो, मतलब डिफरेंस होना चाहिए, सीधी सी बात है। तो फंक्शनल ग्रुप देखो, फंक्शनल ग्रुप सेम है तो फंक्शनल ग्रुप अलग कर लिया हमने सेम, बाकी जो पार्ट बचा है क्या सेम है? नहीं है, तो होमोलॉग होंगे। ओके, तो ये पहला वाला तो चलो सही है। एन ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड, कहां ऑप्टिकली एक्टिव? कोई कायरल सेंटर नहीं है इसमें ना, ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है। Can give the test of silver mirror, silver mirror test कौन देता है? एसिड में सिर्फ फॉर्मिक एसिड देता है, ठीक है, तो वो तो है नहीं। Can form zwitter ion, zwitter ion के लिए उसमें एक एसिड ग्रुप भी होना चाहिए और बेसिक ग्रुप भी होना चाहिए। तो कंपाउंड के अंदर एसिड ग्रुप तो है बट बेसिक ग्रुप ही नहीं है। जैसे हम जानते हैं अमीनो एसिड्स, अमीनो एसिड में NH2 group भी होता है और COH भी होता है। तो एसिडिक बेसिक ग्रुप, वो एसिड बेस रिएक्शन करके तुरंत क्या बना देते हैं? Zwitter ion. तो कोई बेसिक ग्रुप ही नहीं है कि ज्विटर आयन बना सकता है। तो आंसर कौन सा जा रहा है हमारा? फर्स्ट आंसर जा रहा है। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। Which one is major product for the given reaction. तो देखो बच्चे, देखो पहले इसका AC2O डाला है तो इजी सा है ये तो। देखो इसमें थोड़ा सा आगे पेज लेना पड़ेगा, पेज लेना पड़ेगा इसके लिए। जैसे NH2ME है, AC2O क्या होता है? CH3 C double bond O O C double bond O M। तो देखो यहां से सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन टाइप का रिएक्शन हो जाएगा। ये इधर गया, ये ऐसे आया, ये वापस आएगा, ये निकल लेगा यहां से। इसको बोलते हैं एसाइलेशन। क्या बोलते हैं? स्कॉटन बाउमन रिएक्शन या एसाइलेशन आपने पढ़ा होगा। तो एसाइलेशन बिल्कुल एनसीईआरटी में हमारे बिल्कुल दिया हुआ है, एन कंटेनिंग में। ये क्या बन जाएगा? NH C double bond O M E, यहाँ हो गया ME। अब देखो इसका प्लस आर इफेक्ट है और इसका कौन सा है? Plus H effect. तो जो अब आपने उसमें Br2 डाला है ACOH के प्रेजेंस में, मतलब एसिटिक एसिड के प्रेजेंस में, तो ऑर्थो पैरा देगा, पैरा तो ऑक्यूपाई है। अब ऑर्थो ये भी है इसकी तरह से, ऑर्थो ये, तो आप जानते हो ज्यादा एक्टिवेटिंग ग्रुप कौन सा होता है? प्लस आर ग्रुप. तो प्लस आर के अकॉर्डिंग हमारा आने वाला है इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है, प्लस आर के अकॉर्डिंग हमारा इलेक्ट्रोफाइल आने वाला है, because it is more activating than ये ज्यादा एक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा यहाँ क्या आ जाएगा, बी आर आ जाएगा रादर देन यस, क्योंकि ये इसका डोनेटिंग पावर इससे क्या है ज्यादा, तो इसके ऑर्थो पोजीशन पर ज्यादा डेंसिटी होगा as compare to this ortho position, और इसके लिए ये क्या हो जाएगा मेटा पोजीशन, तो वो तो गड़बड़ हो जाएगा फिर ना। हम इंडक्टिव इफेक्ट पहले नहीं देखेंगे क्योंकि resonance hyper conjugation is dominate are dominating effect than inductive effect, ठीक है। तो यहाँ प्लस are से डेंसिटी को बढ़ा रहा है, यहाँ ऑर्थो पे प्लस एच से डेंसिटी बढ़ा रहा है, तो यहाँ प्लस are से डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा या एक्टिवेट ज्यादा होगा वो पोजीशन, तो ब्रोमीन पहले वहां पे अटैक करेगा। ओके, तो मेजर प्रोडक्ट हमारा यहाँ पे आ जाएगा। तो वापस हम आ, देख लेते हैं, इसमें देखो तो देखो यहाँ तो एसाइलेशन तो होगा ही होगा, ये तो बनेगा ही बनेगा, ये तो बनेगा ही बनेगा, ये तो बनेगा ही बनेगा, ये तो गया। अब ब्रोमीन ऑर्थो पोजीशन पे आना है, इसके ऑर्थो पोजीशन पे यहाँ पे, ये आंसर हमारा, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। What is the final product in the sequence. तो देखो ब्रोमीन लाइट क्या करता है, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन दिखाता, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देख लो पहले आप, तो ये हो जाएगा C H two B R, ये हमारा हो गया A, free radical allylic benzylic substitution. उसके बाद इस पर अगर के सी एन का रिएक्शन करा दिया, के सी एन, तो साइनाइड तो अच्छा न्यूक्लियोफाइल है, एस एन टू रिएक्शन देगा और यहाँ पे ये वन डिग्री भी है, तो ये क्या दे देगा एस एन टू, तो एस एन टू अगर दे दिया तो ये क्या हो जाएगा C H two C N हो गया। अभी आपको बताया था कि साइनाइड की हाइड्रोलिसिस अगर कर दोगे तो क्या बना देगा, सी ओ एच बना देगा, तो ये हो जाएगा C H two C O H. Yes, तो कौन सा आंसर आ रहा है हमारा, फोर्थ आंसर आ रहा है, फोर्थ आंसर आ रहा है। नेक्स्ट करते हैं, which of the following can give dye test phenol presence of this. तो देखो आप जानते हो फिनॉल पर डाई कैसे बनाते हैं, फिनॉल पर benzene diazonium chloride N two positive, जब इसका रिएक्शन कराते हैं mild basic, mild basic, mild basic eight to ten रहता है आसपास पीएच, एट टू नाइन भी कह लेते हैं, माइल्ड देखो ये हो जाएगा माइल्ड बेसिक मीडियम। और यहीं पे अगर एनिलीन जब होता है, यहाँ पे एनिलीन जब होता है तो बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट के साथ माइल्ड एसिडिक मीडियम में देता है। अभी तो हमारे पास है फिनॉल, फिनॉल है तो बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट के साथ डाई बनाता है। अब हमें यह देखना है, और बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट कैसे बनता है, एनिलीन मतलब primary aromatic amine, primary aromatic amine पर जब less than equal to 5 degree centigrade पर NaNO2 और HCl डालते हैं, this is called as diazotization. तो ये क्या बनाता है, बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट बनाता है, बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट बनाता है, नेगेटिव। तो कह रहा है कि कौन इसमें देगा, तो फिनॉल तो हमारे पास है ही। अब इसमें से जो बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट बनाएगा वही डाई बनाएगा, तो उसके लिए तो भैया वन डिग्री एरोमेटिक अमीन होना चाहिए, वन डिग्री एरोमेटिक। अब देखो ये वन डिग्री तो है बट एरोमेटिक नहीं है, वन डिग्री एरोमेटिक नहीं है क्योंकि डायरेक्ट इससे नहीं जुड़ा। ये देखो टू डिग्री हो गया, ये तो अमाइड हो गया, ये अमाइड हो गया, तो ये गया, ये गया, ये वन डिग्री है बट एरोमेटिक नहीं है, ये वन डिग्री भी है और क्या है, एरोमेटिक है, तो यही बनाते हैं बेंजीन डायजोनियम। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड, ये डाई बना सकता है। नेक्स्ट फॉर द रिएक्शन, अब आप देखो पहला वाला देखो इसमें इस क्वेश्चन में तो ये बिल्कुल एनसीईआरटी का ही है, बाकी जो ऑप्शन है तो ऐसे हवा बनाने के लिए, ठीक है, है बड़ा इजी सा। तो एनसीईआरटी में आपने देखा होगा कि अगर बेंजाइल कार्बन के पास, बेंजाइल कार्बन के पास एक भी हाइड्रोजन हो, बेंजाइल कार्बन के पास अगर एक भी हाइड्रोजन हो तो KMnO4 के साथ क्या बनाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड देता है। तो ए देखो हमारा क्या बन जाएगा, carboxylic acid, C O O H C O O H, phthalic acid हो गया। अब अमोनिया के साथ जब रिएक्शन कराओगे तो ये तो अम, क्या देगा, C O O N H four, C O O N H four ये दे देता है। बट हीट कर दिया, अगर यहां पर सिर्फ हीट लिखा होता तो सिर्फ वाटर, अगर सिर्फ हीट लिखते, अगर सिर्फ हीट, ठीक है, तो वो बताता क्या, C double bond O N H two, C double bond O N H two. लेकिन स्ट्रांगली हीट कर देते हैं जब ना, तो वापस से क्या होता है, इसका इसके साथ रिएक्शन हो जाता है ऐसे, ये वापस आता है, निकल जाता है यहां से, तब ये बनाता है।
थैलीमाइड, इसको क्या बोलते हैं, थैलीमाइड, थैलीमाइड। तो एनसीईआरटी में ही है ये तो, कि हीट है तो अमाइड बनाएगा, स्ट्रांगली हीट अगर कर दिया तब ये फर्दर रिएक्शन करके इसको निकालता है, वापस आके निकालता है, ठीक है, क्योंकि ये पुअर लिविंग ग्रुप है तो NH2 जल्दी निकलता नहीं है, तो इसको ये इधर आया, फिर ये गया होगा वापस, तो ये यहां से निकला होगा, तो ये देखो साइक्लाइजेशन हो गया, उसके लिए हीट चाहिए, ठीक है, तो इसलिए लिखा है स्ट्रांग हीटिंग, यस। तो ये हमारा मेजर प्रोडक्ट होगा, बाकी से तो कोई मतलब नहीं, बाकी तो ऐसे ही सिर्फ डराने धमकाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, फॉर द गिवन सीक्वेंस, तो इसका हमने अभी डिस्कस किया था ये वाला कि FeSCl better होता है reduce reduction to reduce nitrobenzene into aniline. तो ए तो देखो बन जाएगा, ए तो देखो बन जाएगा एनिलीन, एनिलीन हो गया, ये ए हो गया हमारा। अब देखो अभी बताया था एसाइलेशन, एस्टिक एनहाइड्राइड से एसाइलेशन हो जाता है, तो एसाइलेशन, एसाइलेशन होगा तो क्या बनेगा, N H C double bond O M E, ये हमारा हो गया बी। अब उसके बाद B R two C H two, तो B R two C H two, तो ये आर्थो भी खाली है इस बार, इस बार पैरा भी खाली है, तो मेजर प्रोडक्ट कहाँ पे आएगा, पैरा पे, because steric hindrance को मिनिमाइज। इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किया तो उसमें पैरा खाली नहीं था, तो यहां से जो हमारा <clears throat> बी पार्ट आ रहा है, बी पार्ट क्या आ रहा है, बी पार्ट दोस्तों ये आ गया N H C O M E B R आ गया, ये बी पार्ट हो गया, यस। अब उसके बाद डी पार्ट, इसकी हाइड्रोलिसिस कर दिया, हाइड्रोलिसिस, तो हाइड्रोलिसिस करोगे, जब इसकी हाइड्रोलिसिस करोगे तो क्या बना देगा, वापस से ये बना देगा NH2, ये Br आ गया, Br आ गया। फिर उसके बाद देखो यहां से NaNO2HCl डाइएजोटाइजेशन हो जाएगा, NaNO2HCl NaNO2 plus HCl, तो ये क्या बना देगा, डाइएजोटाइजेशन, N2 positive, इधर हो गया हमारा क्या, Br, ठीक है, N2 positive, थोड़ा सा ये दिख नहीं रहा होगा आपको, क्या हो जाएगा, ये हो गया, यहां तो हो गया बी आर और यहां हो जाएगा एन टू पॉजिटिव। अब उसमें फिर डाला है H three P O four, H three P O four act as a reducing agent, तो सॉरी H three P O four नहीं होगा, H three P O two है, यस, हाइपोफॉस्फोरस एसिड। इसका क्या नाम है, हाइपोफॉस्फोरस एसिड। तो चाहे H three P O two डाल दो, चाहे C two H five O H डाल दो, एक ही बात है। ये तुरंत रिड्यूस कर देते हैं और यहाँ H लगा देते हैं। तो बचा बना क्या लास्ट में हमारे, बेंजीन और Br अपनी जगह। सेकेंड आंसर हो जाएगा। तो पहला reduction, acylation, electrophilic aromatic substitution reaction, hydrolysis, diazotization, फिर रिडक्शन। यस, ये सब एनसीईआरटी में है, आपको मिल जाएगा। हर एक रिएक्शन एनसीईआरटी से ही है। नेक्स्ट पे चलते हैं। फिर देखो NaNO2, ये देख लो अब आप। तो अब आप जानते हो कि एक एनसीईआरटी में एन कंटेनिंग में दिया है reaction with NaNO2, HCl और HNO2 with primary amine, secondary amine. तो देखो आप, एक बार इसका पेज ले लेता हूं। जैसे अगर R C H two N H two है तो इस पर अगर आपने HNO2 डाल दिया या इस पर डाल दिया NaNO2 plus HCl। अब मैं थोड़ा सा यहां से उठा लेता हूं डायरेक्ट। ये आपको प्रोवाइड करते हैं नाइट्रोसोनियम आयन। ये आपको क्या प्रोवाइड कराते हैं, N double bond O positive. ये देखो लोन पेयर है, ये यहां से अटैक होगा, H इसको दे देगा यहां से, तो ये क्या बन जाएगा R C H two N H bond N double bond O, ये इस टाइप का बन जाएगा यहां से। यस, अब देखो ये टॉटोमेरिज्म हो जाएगा यहां से, ये क्या बना R C H two N double bond N O H. Yes, H C L हमारे पास होता ही है, तो H plus वापस इस पे अटैक किया, ये निकला, ये देखो इधर आएगा, ये इधर से निकल जाएगा, that is minus of N two positive, N two positive बचा क्या, R C H two positive, carbocation बन जाता है, कार्बोकेटायन। और कार्बोकेटायन जब बन जाता है, फर्दर इस पर वाटर का रिएक्शन हो जाता है और ये क्या बनाता है, R C H two O H.
अल्कोहल देता है और कार्बोकेटाइन बना है तो रीअरेंजमेंट भी हो सकता है। इसी तरह से जब two degree amine, two degree alkyl amine है ना, या एरोमेटिक अमीन भी, टू डिग्री अमीन पर जब रिएक्शन कराते हैं, जैसे मान लो हमारे पास ये है, जैसे मान लो हमारे पास ये है टू डिग्री अमीन, इस टाइप का कुछ है, तो अगर इस पर जब रिएक्शन कराओगे NaNO2 plus HCl का, तो ये क्या बनाता है, N नाइट्रोसोअमीन देता है, N M E N double bond, yellow oily compound होता है, येलो ऑयली N नाइट्रोसोअमीन देता है और थ्री डिग्री के साथ रिएक्शन नहीं करता, इसको लीबरमैन नाइट्रोसो रिएक्शन भी बोलते हैं। तो अगर, लेकिन अगर आपके पास एरोमेटिक प्राइमरी अमीन है, एरोमेटिक प्राइमरी अमीन पर जब आप NaNO2 HCl डालते हो less than equal to five degree centigrade पर, तब ये क्या दे देता है, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट देता है इस टेम्परेचर पर। जबकि इसमें वन डिग्री अल्काइल अमीन अगर लोगे तो चाहे टेम्परेचर मेंशन हो चाहे ना हो, ये अल्कोहल ही देगा। इसमें इसलिए ये इसमें टिक जाता है because, लेकिन टेम्परेचर ध्यान रखना है कि टेम्परेचर इतना होना चाहिए, टेम्परेचर लेस देन फाइव या फाइव, तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज होता है, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होता है। उससे यहां पे थोड़ा पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्ट आ जाता है, जिससे वो फाइव या फाइव डिग्री से कम तक होल्ड कर लेता है। जबकि वन डिग्री एल्काइल अमीन में यहां पर कोई रेजोनेंस या पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर नहीं था कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में, तो वो होल्ड नहीं कर पाया। और नाइट्रोजन क्या होता है, Best लिविंग ग्रुप होता है, तो फट से निकल जाता है और एल्कोहल बनाता है। तो one degree alkyl amine gives alcohol, two degree alkyl, two degree amine, it may be alkyl और aryl, gives N nitroso amine yellow oily compound. Three degree amine react नहीं करता है। और वन डिग्री अगर एरोमेटिक अमीन है, temperature less than equal to five degree centigrade है, तब बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट बनाएगा। अगर टेम्परेचर इससे ज्यादा गया तो फिर ये भी उड़ के निकल जाएगा। यस, तो अब तो उस पर देखो, अब आप वापस से इस पर चलते हैं। तो ये क्या करेगा, ये देखो इसको उड़ाएगा, ये वन डिग्री अल्काइल अमीन है, यहां कार्बोकेटाइन बनेगा, यहां से देखो हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। तो क्या बन रहा है, क्योंकि एराइल अमीन तो है नहीं, अल्काइल अमीन है, अल्काइल अमीन है, तो देखो one two three four five, one two three four five, एक बार देख लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, यहां पॉजिटिव आया, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हुआ, यहां पे चला आया, देखो ये यहां हो गया पॉजिटिव। यस, अब आप देखो यहां से वाटर का अटैक हुआ, वाटर का अटैक होगा यहां पर मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन बनाने के चक्कर में, तो क्या बन रहा है, One two three four five, one two three four five, one two three four five, यहाँ पे, यहाँ पे आ गया ओ एच। एक तो ये बन गया। अब देखो इसमें डाला आपने एसिड H plus, तो H plus क्या करेगा, एसिड बेस रिएक्शन, यहां अटैक हुआ, ये देखो OH2 positive बन के फिर वापस होगा, फिर वापस से कार्बोकेटायन यहां पे आएगा, यस, और कार्बोकेटायन यहां पे बना तो ये intramolecular electrophilic aromatic substitution reaction हो सकता है कि नहीं हो सकता है, साइक्लाइजेशन हो जाएगा। साइक्लाइजेशन अगर हो गया यहां से देखो तो क्या बन रहा है, one two three four five six, six membered तो पहले तो रिंग बनेगी, सिक्स मेंबर्ड रिंग, और ये इसके साथ this is the major product, ये मेजर प्रोडक्ट है, यस, ये वाला मेजर प्रोडक्ट आएगा। तो अल्कोहल बना सकते हैं आप, लेकिन फिर हमने क्या डाला है, H plus heat. तो H plus जब डालोगे तो acid base OH2 positive oxonium ion बनेगा, ये निकल जाएगा, फिर कार्बोकेटायन बना। अब उसका फिर क्या करूं, तो अब कार्बोकेटायन क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो कहां अटैक करेगा, जहां इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी वो बेंजीन पर है, जब अटैक करेगा तो साइक्लाइजेशन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। Second answer. Next पे चलते हैं। इसमें देखो ये भी बड़ा इजी सा है, ये भी बड़ा इजी सा है। इसको मैं थोड़ा ओपन कर रहा हूं ना, N C H two C H two H ऐसे, बाकी यहां पर ई टी हो गया, यहां ई टी हो गया, यहां पॉजिटिव हो गया, ओ एच है, बाकी यहां पर देखो एक एच है, यहां पर है डी। तो आप जानते हो एक हाफ मान एलिमिनेशन होता है, हीट भी कर दिया, हाफ मान एलिमिनेशन, हाफ मान एलिमिनेशन, ठीक है। OH तो है ही हमारे पास ना, देखो ये OH है यहाँ पे सॉल्ट के फॉर्म। तो हाफ मान एलिमिनेशन जो होता है ना वो किससे कंट्रोल होता है, beta acidic hydrogen. Most acidic जो बीटा एसिडिक हाइड्रोजन होगा, मोस्ट एसिडिक जो बीटा एच होगा, वही मेजर प्रोडक्ट देता है। तो देखो अब ये भी, और ये क्या है, N R three positive as a leaving group होता है ना हाफ मान में, N R three positive, S R two positive अगर लिविंग ग्रुप हो तो हाफ मान प्रोडक्ट देते हैं। तो किससे कंट्रोल होता है major product, more acidic beta H जो होगा वहीं पे एल्कीन बनेगा। तो देखो यहां से अगर मैं एज अ इधर से अगर लूं तो बीटा एच ये होगा टू डिग्री है, इधर से अगर देखूं तो बीटा एच ये होगा टू डिग्री है। अच्छा इसका देखो बीटा ये भी है, लेकिन ये कितना है वन डिग्री, तो one degree hydrogen is more acidic than two degree and three degree. तो ये देखो यहां से N R R R, N R three positive निकला, ये इधर अटैक हो गया। तो हमारा मेजर प्रोडक्ट जो बनेगा वो क्या बनेगा, C H two C H two, most acidic beta S से। तो देखो ये हमने ई टी लिखा था यहाँ पे, तो इसको ओपन करना था, ओपन करोगे तो अपने आप ही आ जाएगा। अगर जो नहीं ओपन किया होगा वो इधर उधर कहीं बनाया होगा, ठीक है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, third, C two H, most acidic beta H से कंट्रोल होता है Hofmann elimination when the leaving group is N R three positive और S R two positive. Okay, next पर चलते हैं। ये देखो कौन सा रिएक्शन है, कार्बिल अमीन रिएक्शन है, कार्बिल अमीन रिएक्शन है। तो आप जानते हो N H two C H C L three plus K O H, this is carbyl amine reaction. Carbyl amine, carbyl amine reaction क्या देता है, आइसोसाइनाइड देता है। तो आइसोसाइनाइड बना लेते हैं इसका। ये देखो कितने कार्बन है, one two three, one two three, ये N हो गया, ये C, आइसोसाइनाइड बन गया। आइसोसाइनाइड की हाइड्रोलिसिस कर दिया, हाइड्रोलिसिस कर दिया। तो जब हाइड्रोलिसिस करोगे, हाइड्रोलिसिस करोगे तो क्या बनेगा, ये हो गया वापस से प्राइमरी अमीन बन गया, प्राइमरी अमीन, और प्लस क्या बनेगा इसका, H C O O H B plus C. अब देखते हैं, one of the product during reaction can give silver mirror, बिल्कुल सही, ये सिल्वर मिरर टेस्ट देता है, फेहलिंग टेस्ट भी देता है, बेनेडिक्ट टेस्ट भी देता है, फॉर्मिक एसिड, तो ये तो सही है। One of the product is two degree amine, ये टू डिग्री तो बना नहीं है। One of the reaction is Reimer, Reimer Tiemann नहीं है, राइमर टाइमन क्या होता है, राइमर टाइमन में भी यही डालते हैं C H C L three C O H, but वो फिनॉल पे डालते हैं। यस, फिनॉल पे जब C H C L three K O H डालते हैं तो क्या बनता है, सैलिसल्डिहाइड बनता है। That is Reimer Tiemann में यहां पे क्या लेते हैं, फिनॉल। यस, तो ये तो नहीं होगा। Product A four mole of K O H, four mole नहीं यूज होता है बच्चे, इसमें कितने मोल, थ्री मोल्स यूज होते हैं। कितने मोल यूज होते हैं, three moles, three moles K O H. ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन है, थ्री मोल्स के ओ एच यूज होता है। तो आंसर Best कौन सा है, आंसर कौन सा चला जाएगा हमारा, फर्स्ट। और एक बात यहीं पे और बता दूं, कार्बिल अमीन रिएक्शन में KOH डालते हैं, हाफमान ब्रोमाइड में भी KOH डालते हैं। अब ध्यान रखना, हाफमान ब्रोमाइड में KOH four mole use होता है और कार्बिल अमीन में KOH कितने मोल यूज होता है, थ्री मोल। यस, मैकेनिज्म में ये समझा दिया जाता है, लेकिन बड़ा काफी मैकेनिज्म है तो उतना सबका कैसे बताया जाए ना, तो ध्यान रखिएगा। बाकी आप कॉपी मैकेनिज्म बनाए वहां से मैच भी करा सकते हैं।
नेक्स्ट पे चलते हैं, सेलेक्ट द करेक्ट रिएक्शन। अब आप देखो पहला वाला, एक तो देखो ये बाइकार्बोनेट टेस्ट कौन कौन देता है, सल्फोनिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड, तो बेंस देखो सल्फोनिक देता है बाइकार्बोनेट टेस्ट, कार्बोक्सिलिक देता है, पिक्रिक भी देता है, पिक्रिक, पिक्रिक देता है, पैरानाइट्रोफिनॉल देता है, पैरानाइट्रोफिनॉल, ये सब देते हैं, स्क्वायरिक भी देता है। तो इसमें जो बाइकार्बोनेट होता है ना, H C N A H C O three, इसको जब इसमें डालोगे तो यहीं से CO2 निकलती है, CO2, effervescence of CO2 gas, CO2 निकलता है। तो CO2 comes from bicarbonate. अब देखो ये रिएक्शन तो हो गया, ये कहां से आ गया, यहां होना क्या चाहिए था CO2, तब सही हो जाता, तो ये तो गलत हो गया। अब आप देखो सल्फ, अब एक पॉइंट, अब दूसरा पॉइंट देखते हैं। दूसरा पॉइंट हमारा क्या है, दूसरा पॉइंट क्या है, आप जानते हो more acidic, मो सॉरी strong acid, strong acid से वीक एसिड बन सकता है, वीक एसिड बन सकता है, बट इसका उल्टा पॉसिबल नहीं है। वीक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं बनाता। Sulphonic acid is more acidic than carboxylic acid, तो ये तो स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया और ये क्या हो गया, वीक एसिड। तो स्ट्रॉन्ग से वीक हो गया भाई ये एसिड बेस रिएक्शन से, तो ये तो पॉसिबल है। अब आप देखो ये यहां ये है फिनॉल, फिनॉल और ये carbonic acid, carbonic acid stronger than phenol, carbonic acid is more acidic than phenol, acidic behaviour में ऑर्डर लिखाया जाता है ये सब, तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि वीक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं बनाता। उसी तरह से देखो ये सवाल भी पूछा हुआ है आपको एक बार, ethyl alcohol, ethyl alcohol is, और यहां पे वाटर है, ये वीक एसिड होगा, मतलब लेस एसिडिक होगा, less acidic, less acidic than water. तो आप जानते हो मिथाइल अल्कोहल सिर्फ मोर एसिडिक होता है किससे, वाटर से, एल्काइल में, and water is more acidic than alkyl alcohol. तो यहां मिथाइल अल्कोहल तो नहीं है, it is less acidic, it is more acidic, तो लेस एसिडिक मोर एसिडिक नहीं बना सकता, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। यहां क्यों गलत हुआ, क्योंकि यहां से CO2 निकलना था, यहां CO2 नहीं है। ये सही है, मोर एसिडिक से लेस एसिडिक बन गया। ये गलत क्यों है, लेस एसिडिक से मोर एसिडिक बना, गलत हो गया, लेस एसिडिक से मोर एसिडिक बना, गलत हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट पे चलते हैं, which one of the following reaction final final product. तो आप जानते हो, ये थोड़ा सा याद करना पड़ता है यहाँ पे कि अगर माइल्ड एसिडिक मीडियम है तब तो एनिलीन बनाता है, और थोड़ा स्ट्रांगली एसिडिक मीडियम है तो ये बनता है, ऐसी बात ना है, ये इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट, ये बीच में बनता, बट फाइनल प्रोडक्ट इसका क्या आता है, फाइनल जो आता है ना वो पैरा हाइड्रोक्सी एनिलीन हो जाता है, ये बनता है फाइनल, ये बीच में बनता है। ये सेलेक्टिव रिडक्शन है, सेलेक्टिव रिडक्शन चाहे ये डाल दो, चाहे आप NH4HS डाल दो या Na2S भी डाल सकते हो। तो ये सेलेक्टिव का मतलब जो मेटा डाइनाइट्रोबेंजीन होता है उसमें एक नाइट्रोजन ग्रुप, एक NO2 group किसमें कन्वर्ट हो जाता है, NH2। This is called a selective reduction, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। तो इसमें ये वाला थोड़ा सही नहीं है, माइल्ड एसिडिक में एनिलीन बनता है, बट स्ट्रांगली एसिडिक मीडियम अगर होता है तो वो पैरा हाइड्रोक्सी एनिलीन बना देता है। ओके, ये बीच का है, जबकि हमने पूछा क्या है, फाइनल प्रोडक्ट पूछा। यस, तो ये वाला गलत हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। अब इसमें दिया है 21 में Grignard reagent act as a nucleophile. Grignard reagent क्या हो गया, RMgX। अब न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। अगर ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है तो क्या क्या रिएक्शन हो सकता है, कम से कम एक तो हो सकता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन या एक हो सकता है सब्स्टिट्यूशन। अब देखो यहां तो एक्टिव हाइड्रोजन है, active hydrogen, active hydrogen, active hydrogen. तो आप जानते हो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पहले तो एसिड बेस, क्योंकि ये जो आर नेगेटिव ये न्यूक्लियोफाइल भी है और क्या है, बेस भी है। तो आप जानते हो सबसे पहले तो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा because of presence of active hydrogen. तो यहां तो एसिड बेस हो जाएगा। अब देखो इसके साथ ये क्या काम करेगा, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन का काम करेगा, ठीक है, कार्बोनिल के साथ। तो न्यूक्लियोफाइल की तरह किसके साथ बिहेव करेगा, फोर्थ के साथ। Okay, next, which of the following have higher KB value than aniline. Aniline से ज्यादा केबी, तो आप जानते हो बेसिक बिहेवियर, बेसिक बिहेवियर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, केबी के। एनिलीन से, एनिलीन हमारे पास ये है, ठीक है, एनिलीन में इस तरह का बॉन्ड रहेगा, ये देखो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड भी है, ड्यू टू रेजोनेंस न्यूक्लियोफिलिसिटी तो कम है। इससे ज्यादा, मतलब इससे ज्यादा बेसिक कौन है, फर्स्ट ही चेक कर लेते हैं, बेंजाइल अमीन, बेंजाइल अमीन देखो इसमें तो ये lone pair single single not involve in reso, resonance में इन्वॉल्व नहीं है, तो इसकी अवेलेबिलिटी ज्यादा ये आसानी से डोनेट करेगा एज कंपेयर टू this, तो इसका बेसिक बिहेवियर ज्यादा होगा, जिसका बेसिक बिहेवियर ज्यादा होगा उसका केबी भी क्या होगा, ज्यादा होगा। खैर आंसर ही हमारा आ गया, बाकी भी आप चेक कर सकते हैं। ओके नेक्स्ट देखो जी, ये क्रोमाइल, तो ये तो इसको तो क्या बताऊं मैं, वैसे चलो लिख ही देते हैं। सी एच थ्री, आप इसको इटार्ड रिएक्शन पढ़ा होगा आपने, Etard reaction C R O two C L two C S two. तो इसमें जानते हो पहले तो ये कॉम्प्लेक्स बना देता है, पहले तो ये कॉम्प्लेक्स बना देता है, ये हो गया O C R O H C L two का ट्वाइस, इस टाइप का कॉम्प्लेक्स बना देता है। अब जब इसको हाइड्रोलाइज करते हैं, जब इसको हाइड्रो, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है कि कौन सा कॉम्प्लेक्स बनता है, जब इसको हाइड्रोलाइज करते हैं ना तब जाकर ये क्या देता है, so this is called as Etard reaction. Okay next, most suitable reagent for the reaction. अब आप देखो KMnO4 oxidising agent है, इसको तो कार्बोक्सिलिक एसिड में बदलेगा ही, साथ में ये टू डिग्री अल्कोहल का क्या बना सकता है, कीटोन बना देता है। देखो KMnO4, CrO3, K2Cr2O7, ये क्या करते हैं, वन डिग्री अल्कोहल को किसमें बदल देते हैं, carboxylic acid, two degree alcohol carbonyl में। जब वन डिग्री अल्कोहल कार्बोनिल कार्बोक्सिलिक बदल दे रहे हैं तो एल्डिहाइड को भी किसमें बदल देंगे, कार्बोक्सिलिक में। तो ये और ये दोनों इसको भी कीटोन में बदल देंगे, जबकि हमें इसको कंजर्व रखना है। अब इसकी बात करते हैं, ये तो यार हाफमैन ब्रोमोमाइड टाइप का है, देखो ये तो K O H B R two, K O H B R two के साथ क्या देगा, एक तो हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन होता है और दूसरा कौन सा रिएक्शन होता है, दूसरा कौन सा रिएक्शन होता है? हेलोफॉर्म रिएक्शन होता है। तो हेलोफॉर्म देने के लिए कार्बोनिल और एल्कोहल तो देते हैं, बट आप जानते हो मिथाइलेटेड होना चाहिए, मिथाइलेटेड होना चाहिए, सी एच थ्री ग्रुप होना चाहिए साथ में, या ऐसा हो या ऐसा हो या ऐसा हो, सी एच थ्री ग्रुप। ये वन डिग्री या टू डिग्री हो सकता है, एल्कोहल थ्री डिग्री नहीं देता है। तो ऐसा भी तो नहीं है, तो ये भी गया। ये क्यों गया? क्योंकि ये दोनों इसके साथ साथ इसको भी ऑक्सीडाइज कर देंगे। ये अगर हेलोफॉर्म देखो भी तो हेलोफॉर्म के लिए मिथाइलेटेड होना चाहिए, मिथाइलेटेड है ही नहीं। ये कौन सा रिएजेंट है? This is Tollens reagent, Tollens reagent. तो ये क्या होता है? माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। याद होगा Tollens test, Benedict test, Fehling test, ये कीटोन का नहीं होता है, सिर्फ अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन का होता है, बाकी का नहीं होता है। तो ये देखो अब ये क्या करेगा, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ये जैसे ये देखो ये क्या करते हैं, this is the test of aldehyde, ठीक है। तो एल्डिहाइड को तो ऑक्सीडाइज कर देगा बट एल्कोहल को ऑक्सीडाइज नहीं करेगा, टू डिग्री एल्कोहल को ऑक्सीडाइज नहीं करेगा, टू डिग्री एल्कोहल को ऑक्सीडाइज नहीं करता। तो ये वाला क्या करेगा, ये इसको ऑक्सीडाइज कर देगा, इसमें ये Tollens test, it is mild oxidising agent, aldehyde को तो कर देते हैं ना, बट टू डिग्री एल्कोहल को नहीं करते। तो एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर दिया, टू डिग्री एल्कोहल है सच रहा। तो Best रिएजेंट इसमें कौन सा होगा, टॉलेंस रिएजेंट होगा। इसको ऐसे भी लिख सकते हो ना, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट आपने नाम सुना होगा, तो अमोनिकल हो गया, ammoniacal silver nitrate. Yes, next, next हमारा correct statement about the following reaction. तो देखो यहां से क्या बनेगा, ये ईथर है, ग्रिग्नार्ड, अरे सॉरी हाँ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन जाएगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन गया, एम जी बी आर यहां आ गया नेगेटिव। अब देखो सी ओ टू के साथ रिएक्शन, कार्बोक्सिलिक एसिड देगा, एनसीईआरटी में है भी अपने पास कार्बोक्सिलिक एसिड बनाने का। तो ये देखो क्या बना रहा है, तो यहां कुल मिला के आ गया C double bond O O negative यहाँ पे। अब उसके बाद हाइट वाटर डाल दिया, H आ जाएगा यहां से, H plus, तो ये बन गया हमारा सी ओ ओ एच। अब आप देखना यहां बैलेंस करोगे तो एक H आएगा, और ये कायरल सेंटर है कि नहीं है, कायरल, कायरल। जब कायरल है तो इसका एक आर बनेगा और प्लस एक एस बनेगा, दो बनेगा। तो Solution में आधा आर में चल रहा है और आधा एस में चल रहा है। प्रोडक्ट क्या होगा? प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट है, product compound is optically active, but product, product क्या है? प्रोडक्ट कैसा है? Product is, product is racemic mixture, racemic mixture. और रेसमिक मिक्सचर क्या होते हैं? ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं, because external compensation, आधा आर में घूम रहा है, आधा किस में घूम रहा है? एस में। तो एक्सटर्नली नेट रोटेशन हमें किसी भी डायरेक्शन में Solution का नहीं मिलेगा। तो product, product is racemic mixture, compound is optically active. इसमें दो बनेगा, एक आर और एक S. Compound is optically active, but उसका product that is racemic mixture, product तो क्या होगा? Optically inactive because of external compensation. या ऐसे समझ लो कि आप रेसमिक मिक्सचर किसको बोलते हैं? आधा आर में घूम रहा है, आधा क्लॉकवाइज, आधा एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है, तो नेट रोटेशन हमें क्या मिलेगा? जीरो। जब नेट रोटेशन जीरो है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव तो बोलेंगे नहीं। So product of two methyl butanoic acid, यहां से आप नंबरिंग कर सकते हैं one two three four, two methyl butanoic acid is optically inactive. Product, product, product क्या है? रेसमिक मिक्सचर है। Compound is optically active but product is racemic. Racemic mixture क्या होता है ऑप्टिकली? ये तो सही हो गया, तो ये वैसे भी गलत हो गया। Product would be trans two butene, ये तो मिला ही नहीं हमें। प्रोडक्ट is pentanoic acid, ऐसा तो नहीं मिला है। One two three four, two methyl butanoic acid मिला, तो ये गलत हो गया। तो ये एक छोटा सा ट्रैप था, ऐसे समझ लो आपके लिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं। ये मैकेनिज्म बेस्ड एक क्वेश्चन हमने दे दिया। जैसे देखो यहाँ दो एच है, दो एच है and both are acidic, both are acidic, क्योंकि इसका कॉन्जुगेट बेस देखो resonance stabilised electron withdrawing group, देखो इसलिए यहाँ पे टू इक्विवेलेंट NaOH लिखा है। तो एक मैं थोड़ा सा इसको नेक्स्ट पेज पे चलते हैं इसके लिए ना, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो जैसे देखो ये कुछ इस टाइप का है, O E T, O E T, दो एच यहाँ पे है, तो हमने टू इक्विवेलेंट इसमें डाल दिया है NaOH, और साथ में कुछ इस टाइप की भी चीजें हैं, Br, यहाँ पे क्या आ गया Br। अब आप देखो एक इक्विवेलेंट इसको उड़ाएगा, इस पर क्या आएगा नेगेटिव एसिड बेस रिएक्शन, वो इधर अटैक करेगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। फिर दूसरा वाला, फिर ये भी तो एसिडिक है तो इसको हटाएगा, फिर नेगेटिव आएगा, ये अटैक हो गया, साइक्लाइजेशन हो गया कि नहीं? देखो कुछ इस टाइप का बन रहा है, O E T, O E T, यहां पर देखो ऐसा कुछ बन गया कि नहीं बन गया, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा बन गया। उसके बाद एक बार बैक चलना पड़ेगा। उसके बाद क्या डाल रखा है, H two S O four aqueous. चलो जी, आप जानते हो H plus aqueous है, मतलब वाटर भी है यहाँ पे, तो एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस हो सकता है। हाइड्रोलाइज एस्टर का कर दिया हमने, हाइड्रोलिसिस कर दिया एस्टर का। यहाँ पे ओ था भाई साहब, यहाँ पर double bond O O E T hydrolyse कर दिया। जब हाइड्रोलाइज कर देंगे तो ये देखो कुछ इस टाइप का बन जाएगा, C O O H C O O H. उसके बाद हीट किया होगा, हीट करोगे तो वही ब्रेड रूल हो गया। देखो अल्फा डाई कार्बोक्सिलिक एसिड है कि नहीं, अल्फा, तो क्या हो जाएगा minus of CO two, bread rule. एक CO2 निकल गया तो बचा क्या, COOH। ये हमारा प्रोडक्ट हो गया, ये हमारा प्रोडक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है how many compound given below can give effervescence of this. तो देखो मैं इस थोड़ा सा इसको आगे बढ़ा लेता हूं। हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग बेंजीन सल्फोनिक एसिड, सीधी सी बात यह है NaHCO3, NaHCO3 के साथ CO2 वही देगा जिसका एसिडिक बिहेवियर H2CO3 से क्या हो, ज्यादा हो। एसिड जो है ना, कोई एसिड है जिसका एसिडिक बिहेवियर H2CO3 से क्या है, अगर ज्यादा है तो वो टेस्ट दे देगा। तो मैं एक ऑर्डर लिख देता हूं। तो ये हो गया ग्रेटर देन पिक्रिक एसिड होता है, पिक्रिक एसिड, ये आगे और भी काम आ जाएगा आपके। फिर होता है स्क्वेरिक एसिड, स्क्वेरिक एसिड, उसके बाद आ जाएगा आपका फॉर्मिक एसिड, उसके बाद आ जाएगा बेंजोइक एसिड ना, उसके बाद आ जाएगा उसी के बाद पैरानाइट्रोफिनॉल, पैरानाइट्रोफिनॉल।
ये सभी जो होते हैं वो इस H2CO3 से ज्यादा एसिडिक होते हैं। तो ये सभी all of these, all of these can give NaHCO3 test, NaHCO3 test. और इसमें क्या होता है, CO2 gas निकलती है, कहां से, सोडियम बाइकार्बोनेट से। ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिए, एसिडिक बिहेवियर ऑर्डर पूछ भी सकते हैं आपसे। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which one is major organic product in the given reaction? तो देखो ये पहले तो परऑक्साइड इफेक्ट आ गया, anti Markovnikov. Anti Markovnikov में देखो क्या बनने वाला, पहला क्या बनेगा, तो आप जानते हो anti Markovnikov rule, B R यहां पे आ जाएगा, उस डबल बॉन्डेड कार्बन एटम पे अटैच होता है जिसके पास नंबर ऑफ हाइड्रोजन क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं। तो यहाँ नंबर ऑफ हाइड्रोजन कितना है, दो, और यहाँ पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन कितना, ये हो गया। NaCN का रिएक्शन करा दिया सेकेंड, जब सेकेंड का कराओगे तो SN2 reaction हो जाएगा साइनाइड के साथ, तो वो देखो क्या दे रहा है, यहीं पे आ जाएगा साइनाइड। उसके बाद हाइड्रोलिसिस भी कर रहे हो तो हाइड्रोलिसिस कर दिया H3O positive, cyanide के हाइड्रोलिसिस होती है तो क्या देता है, कार्बोक्सिलिक एसिड, तो कार्बोक्सिलिक एसिड बना देते हैं, ये हो गया, ये COOH हो गया। उसके बाद SOCl2, अब थोड़ा आगे बढ़, अब यहां तक ध्यान दे दो, यहां तक है, इसको आगे बढ़ा देता हूं, यहां तक हो गया। उसके बाद इसका क्या किया है, SOCl2 के साथ रिएक्शन कराया, तो SOCl2 के साथ जब रिएक्शन होता है तो क्या बना देता है, एसाइल हैलाइड बना देता है, acyl halide, double bond O C L. Back कर लेते हैं। इसके बाद क्या डाला है, FeCl3 डाल दिया। इस पर जब आप FeCl3 डालोगे तो ये Lewis acid Lewis base reaction हो जाएगा, ये इधर गया, यहां पॉजिटिव आ गया, इलेक्ट्रोफाइल बन गया। अब वो कहां अटैक करेगा, जहां पर डेंसिटी ज्यादा होगा, डेंसिटी यहां पे ज्यादा है, इंट्रामोलिकुलर एसाइलेशन हो गया, एकदम एग्जैक्ट लग रहा है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन की तरह। तो ये लास्ट में क्या बना देगा, ये लास्ट में देखो क्या बनाएगा, one two three four, one two three four, ये इधर आया, ये डबल बॉन्ड अपनी जगह, ऐसा कुछ बन जाए, ठीक है। हम्म।
नेक्स्ट, कोल्ब इलेक्ट्रोलिसिस है। देखो कोल्ब इलेक्ट्रोलिसिस आपने पढ़ा होगा, तो इसमें क्या बनता है, फ्री रेडिकल बनता है। तो फ्री रेडिकल बना लेते हैं पहले। तो देखो यहां से ये निकला, यहां फ्री रेडिकल आया, जैसे ही ये फ्री रेडिकल यहां भी बना लेता हूं, चलो फ्री रेडिकल। तो एक तो है कि ये इंट्रामोलिकुलर ऐसा बना दे, ऐसा बना दे, बट हम मेजर प्रोडक्ट पूछा है, प्रोडक्ट तो अगर है तो मोर देन वन ऑप्शन है तो मेजर की तरफ ही जाएंगे। तो जैसे देखो इसमें रेजोनेंस तो हो ही सकता है, रेजोनेंस जब होगा तो ये कुछ इस टाइप का भी तो फ्री रेडिकल जनरेट कर ही सकता है ना, ये ऐसे ये ऐसे। अब ये अगर, अगर ये आपस में कंबाइन कर रहे हैं तो क्या बना देंगे, benzene. This is more stable than this. तो हमारा जो प्रोडक्ट होगा इसमें Best आंसर कौन सा जाएगा, second, Kolbe electrolysis free radical mechanism. Okay, next, arrange the following compound in order of leaving group ability. तो आप जानते हो सबसे अच्छा कौन सा होता है वैसे, N2 positive, फिर क्या होता है OTF। OTF कौन सा इसमें कहीं दिख रहा है OTF? OTF नहीं है। फिर उसके बाद कौन सा होता है, OTF ये है, ये OTF है, ये क्या है, OTF है, ये OTF है। फिर उसके बाद क्या होता है, ONS नाइट्रोसिलेट, उसके बाद होता है OBS बोरोसिलेट, फिर होता है OMS mesylate, sorry OTS, OTS होता है, OTS, OTS, उसके बाद होता है OMS, उसके बाद आएगा आयोडीन आ जाता है, ब्रोमीन आ जाता है। OTS कहाँ है, OMS, देखो ये OMS है, OMS ये हो गया ना, OTF हमारे पास है, OTF और OMS, ये है OMS, OMS इसी को बोलते हैं। तो सबसे ज्यादा तो हो गया देखो 4, फिर उसके बाद कौन सा है, सबसे ज्यादा तो हो गया 4, उसके बाद कौन सा आ जाएगा थर्ड। अब इन दोनों में देख लो कि ज्यादा अच्छा, अरे वही अच्छा होता है जो, जो ज्यादा स्टेबल होता है। जैसे देखो ये ऐसे बॉन्ड लगा है ना, जैसे मान लो जैसे C के साथ N2 positive आ गया, तो ये बेटर लिविंग ग्रुप क्यों है, क्योंकि लीव करने के बाद एक तो ये गैस बनाएगा और वो न्यूट्रल भी हो रहा है, तो स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है, वही बेटर लिविंग ग्रुप होते हैं।
तो ये लीव करने के बाद इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया, तो देखो नेगेटिव चार्ज इसका रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड भी है और थ्री माइनस आई इफेक्ट से भी स्टेबल हो रहा है। इसका नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस स्टेबलाइज तो है, लेकिन इसका क्या लग रहा है, प्लस आई इफेक्ट। दो तरफ है रेजोनेंस ना, तो थोड़ा सा इससे कम स्टेबल होगा, तो इसलिए लिविंग एबिलिटी भी क्या हो गई, कम हो गई। अब यहां पे देख लो वही दोनों में एक ही तरफ रेजोनेंस है, इसमें है ही नहीं, तो इन दोनों से थोड़ा कम स्टेबल ये होगा, तो थोड़ी लिविंग एबिलिटी इसकी भी कम हो गई। तो इसके बाद कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट, और लास्ट में कौन सा आ जाएगा, सेकंड। फोर थ्री वन टू, ये कहां पे है, यहां पे four three one two. Next, which of the following can not give diazonium salt. तो डाइजोनियम सॉल्ट दोस्तों कौन देता है, ये नहीं देगा, ये नहीं देगा। आपको पता है, हमने अभी पिछले क्वेश्चन में बताया था आपको, aromatic primary amine gives diazonium salt. तो एरोमेटिक प्राइमरी अमीन ये है, एरोमेटिक प्राइमरी अमीन ये है, ये तो दे देगा, बट एलिफेटिक प्राइमरी अमीन क्या देते हैं, N O two H C L के साथ एल्कोहल दे देते हैं, इसलिए ये आंसर हमारा चला जाएगा। इसको एक्सप्लेन किया था हमने पीछे। नेक्स्ट, अब देखो यहां पर है C H three C double bond O H, acetaldehyde, फिर एसीटोन है, एसीटोन, एसीटोन, ये हो गया। अब कह रहा है देखो two four D N P test कौन सा देता है, कार्बोनिल कंपाउंड देते हैं, बट ध्यान रखना है कि ग्लूकोज फ्रक्टोज नहीं देते हैं ना, ठीक है, क्योंकि वो किसमें एग्जिस्ट करते हैं, साइक्लिक फॉर्म, तो वैसे देते हैं। तो टू फोर डीएनपी तो ये भी दे देगा, ये भी दे देगा। ये क्या है, आयोडोफॉर्म टेस्ट है, के ओ आई भी लिख सकते हैं आप, के ओ आई भी लिख सकते हैं। तो मिथाइलेटेड एल्कोहल, मिथाइलेटेड का, तो मिथाइलेटेड ये भी है, मिथाइलेटेड ये भी है, मिथाइलेटेड ये भी है, दोनों ही दे देगा। फिर आते हैं sodium bisulphite. Sodium bisulphite test आपको पता है, एल्डिहाइड देते हैं और मिथाइलेटेड कीटोन देते हैं, except acetophenone. Sodium bisulphite white crystalline compound बनाता है, कौन देता है, एसिटल एल्डिहाइड देंगे, और कीटोन में सिर्फ कौन देता है, मिथाइलेटेड एक्सेप्ट एसिटोफिनोन। तो ये मिथाइलेटेड ये भी है, ये भी है, ये भी हो गया। अब देखो ये क्या है, टॉलेंस, टॉलेंस रिएजेंट। तो टॉलेंस टेस्ट कौन देता है, एल्डिहाइड देते हैं, कीटोन नहीं देते हैं। तो ये नहीं देगा जबकि ये देगा, तो डिस्टिंग्विश किससे हुआ, इससे हो गया। ओके, नेक्स्ट, How many compound can decolourise bromine? तो देखो इसके साथ क्या देगा वो, एडिशन रिएक्शन, एडिशन रिएक्शन। इसके साथ कोई नहीं, इसके साथ भी क्या दे देगा, एडिशन रिएक्शन। इन दोनों पर अगर मैं ब्रोमीन वाटर डाल दूं तो ट्राई सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट देता है। क्या देता है, Tri substituted, tri substituted product. याद होगा आपको ना, ट्राई सब्स्टिट्यूटेड। जैसे एक का बना के दिखा देता हूं, जैसे ये मान लो OH है तो B R B R B R. अरे तो ब्रोमीन का कलर ब्राउन होता है बी आर टू का, तो तो खत्म हो गया ना, तो डीकलराइज तो ये कर ही रहे हैं। साथ में देखो इसके साथ भी इसी टाइप का हो जाएगा, इसके साथ कुछ नहीं होगा, कीटोन को ऑक्सीडाइज नहीं कर पाते, तो इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ एडिशन हो जाएगा, इसके साथ हो जाएगा इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। तो ब्रोमीन का बी आर टू तो खत्म हो ही रहा है ना, तो डीकलराइज तो हो जाएगा। तो कितना हो गया, one two three four five. Answer कौन सा हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ठीक है, आप जानते हो बेंजीन एडिशन रिएक्शन नहीं देता है because of loss its aromaticity ना, तो इसलिए बेंजीन पे नहीं कराएंगे, इसके साथ कुछ नहीं होता। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। Best reagent for the following conversion. अब आप देखो हमें इसको कंजर्व रखना है, इसको कंजर्व रखना है, इसको देखो हटाकर कार्बोक्सिलिक लगाना है। तो देखो KMnO4 का काम क्या होता है, KMnO4 तो कार्बोनिल को भी ऑक्सीडाइज कर देता है पॉप ऑफ रूल के थ्रू, और इसका भी डाई ऑल या एसिड बना देगा, जबकि हमें इसको छेड़ना नहीं, मतलब ये तो नहीं हो सकता। ओजोन, ओजोन कम से कम इसको तो उड़ा ही देगा, वैसे तो इसको भी करता है, डबल बॉन्ड को ही उड़ा देगा ओजोन, जबकि हमको कंजर्व रखना है। ये देखो AgNO3, ammoniacal silver nitrate का काम क्या होता है, वो एल्डिहाइड पे काम करता है, कीटोन पर करता नहीं, तो ये भी गया, ये भी गया। अब बचा क्या, ये देखो आयोडोफॉर्म है, क्या है, आयोडोफॉर्म। आयोडोफॉर्म क्यों देता, मिथाइलेटेड देते हैं, मिथाइलेटेड। तो ये कैसा बनता है iodoform, C H two double bond C H bond C H two C O O negative iodoform. हाँ, आयोडोफॉर्म। तो ये क्या हो जाएगा, C H two C H C H two C O O negative, और आयोडोफॉर्म यही मिथाइलेटेड का बनता है, तो सी एच आई थ्री, ये मिथाइलेटेड पार्ट का तो आयोडोफॉर्म बन गया, जो बचा उसका कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट। चूंकि एक्वस है तो वाटर से ये क्या करेगा, एच लेके ये बना देगा। तो इनमें देखा जाए तो Best कौन सा होगा हमारा, मोस्ट सुटेबल कौन सा हो रहा है, फोर हो रहा है। Next, which of the following does not give sodium bisulphite? Sodium bisulphite test कौन देता है? Aldehyde and methylated ketone except acetophenone. तो कौन नहीं देगा? देखो ये बेंज ए नहीं देगा, ये नहीं देगा, ये नहीं देगा, ये नहीं देगा, एसिटोफिनोन। बार बार मैं बोल रहा हूं, मिथाइलेटेड कीटोन तो देते हैं बट एसिटोफिनोन नहीं देते हैं because of presence of more bulky group. तो SO3H निकल जाता है बाहर, ठीक है। खैर आप याद रखें इसको, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं। Best फिर से आ गया, अच्छा चलो, best reagent for the following transformation. अब आप देखो इसको कंजर्व रखना है, इसको कंजर्व रखना है, और ये एसाइल हैलाइड है, एसाइल हैलाइड को किसमें बदलना है, COH में। एसाइल हैलाइड को COH में बदलना है। तो अब आप देखो ये रोजनमुंड रिडक्शन, रोजनमुंड जब जानते हो तो दो जगह होता है, एल्काइन को एल्कीन में बदल देता है बाई सिन एडिशन, और एसाइल हैलाइड को एल्डिहाइड में बदल देता है। हाँ ठीक है, आप इसको डालोगे इसको एल्डिहाइड में तो बदल देगा, बट इसका भी काम खराब कर देगा, जबकि हमें इसको कंजर्व रखना है। दूसरा देखो DIBAL, DIBAL acyl halide, DIBAL acyl halide C double bond O X ना, सी एन हो गया, एनहाइड्राइड हो गया, एनहाइड्राइड, एनहाइड्राइड हो गया, एस्टर हो गया। इनको DIBAL क्या करता है, सभी को एल्डिहाइड में बदलता है, बाकी पर नहीं छेड़ता वो। तो इसको देखो DIBAL डालोगे तो इस DIBAL triple bond पे तो रिएक्ट करेगा नहीं, हाँ एसाइल है, तो एक रीजेंट ये हो गया। और एक बात देखा यार, टेम्परेचर दिया है, वैसे तो अगर टेम्परेचर नहीं दिया है तब भी आपको यही मानना है, लेकिन अगर टेम्परेचर दिया है तो ये काम वैसे ये लो टेम्परेचर पे करता है, ये डायरेक्ट लो टेम्परेचर पर एल्डिहाइड कीटोन को रिड्यूस नहीं करता है।
लेकिन अगर टेम्परेचर हाई है, अगर टेम्परेचर हाई है तो DIBAL lithium aluminium hydride की तरह काम करना, मतलब एल्कोहल में बदलना शुरू कर देता है। तो इसीलिए यहाँ टेम्परेचर मेंशन किया गया है। मान लो अगर टेम्परेचर मेंशन नहीं है तब भी आप यही मानेंगे एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ना, कि एसाइल साइनाइड, एनहाइड्राइड और एस्टर को किसमें बदलता है, एल्डिहाइड में। एल्डिहाइड कीटोन को छेड़ता नहीं। लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड डाल दोगे तो वो क्या करेगा, एसाइल हैलाइड को एल्कोहल में बदल देगा। NaBH4 डाल दोगे तो एसाइल हैलाइड को किसमें बदल देता है, वो एल्कोहल में बदल देता है। थोड़ा रिड्यूसिंग ऑक्सीडाइजिंग का डायरेक्ट आपको याद होना चाहिए कि कौन किसमें कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो एक बार मैं सभी का बोल दिया हूं, नेक्स्ट पे चलते हैं। Mesotartaric acid is optically inactive. तो मीजो ऐसे देख लो, ये लो जी मीजो टार्टरिक एसिड, ये हो गया मीजो टार्टरिक एसिड हो गया। क्यों होता है? Because of presence of sigma. Sigma क्या है? Plane of symmetry, plane of symmetry. या एक देखो आर में आएगा तो एक किस में आएगा, एस में आएगा। एक तो एक्सटर्नल, आधा राइट क्लॉकवाइज घूम रहा, आधा एंटी क्लॉकवाइज, इंटरनल कंपनसेशन भी बोल सकते हैं, इंटरनल कंपनसेशन या प्लेन ऑफ सिमेट्री। तो इसमें सब देख लो, मॉलिक्यूलर सिमेट्री है, मॉलिक्यूलर सिमेट्री है, that is plane of symmetry, ठीक है। एक्सटर्नल कंपनसेशन नहीं, इंटरनल कंपनसेशन की वजह से होता है। रेसमिक मिक्सचर एक्सटर्नल कंपनसेशन की वजह से ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं, ठीक है। बाकी तो हो ही गया। Optically inactive due to, due to plane of symmetry या इंटरनल कंपनसेशन, ठीक है। तो हमारा Best आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट देखो हमारे पास है फिर वही एनसीईआरटी का रिएक्शन है हमारा। देखो KMnO4 अगर डाल दोगे तो बेंजाइल कार्बन के पास अगर एक भी हाइड्रोजन है तो कार्बोक्सिलिक एसिड बना देगा। तो पहला तो देखो बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड, फिर फिर बाद में एक्चुअली वो कार्बोक्सिलेट आयन बनता है, फिर H3O डालोगे तो H provide कर देगा। तो ये फर्स्ट सेकंड से हो गया, फर्स्ट सेकंड से ये हो गया। फिर SOCl2 डालोगे तो SOCl2 OH की जगह क्या सप्लाई कर देता है, Cl। तो यहाँ पे C double bond OH होगा, OH की जगह क्या आ जाएगा, Cl आ गया, तो C C O C L हो गया, बेंजोइल क्लोराइड। अब देखो बेंजोइल क्लोराइड ये क्या है, रोजनमुंड रिडक्शन। वो बेंजोइल क्लोराइड को किसमें बदल देता है, एल्डिहाइड में, एनसीईआरटी में दिया ही हुआ है आपके, तो बेंजल्डिहाइड बन गया, बेंजल्डिहाइड बन गया। ये देखो कंसंट्रेटेड NaOH डाल दिया, बेंजल्डिहाइड, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन क्या है, जीरो, तो अल्फा हाइड्रोजन जीरो और एल्डिहाइड है तो क्या देता है, कैनिजारो रिएक्शन देता है, तो कैनिजारो हो जाएगा, कैनिजारो।
और कैनिजारो में क्या होता है, it is disproportionate reaction, तो उसी का सॉल्ट बनेगा, कहाँ गया, उसी का पहले सॉल्ट बनेगा नेगेटिव, और उसी का अल्कोहल भी बन जाता है, डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन। ठीक है, अब आप देखो लास्ट में फिर H plus डाला है, तो H plus ये लेके क्या बना देगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बना देगा। अगर H plus नहीं डालता तो फिर उसको इसी सॉल्ट के फॉर्म में ही रखते। तो हमारा एक आंसर ये बन रहा है, ये आ जाएगा हमारा, देखो फर्स्ट आंसर ऑक्सीडेशन, फिर उसके बाद SOCl2 के साथ हो गया, एक तरह से OH की जगह Cl आ गया, रोजनमुंड रिडक्शन, कैनिजारो रिएक्शन, उसके बाद कैनिजारो से क्या बना, सॉल्ट बना, सॉल्ट को फिर H plus provide करके एसिड बना दिया। अगर ये H plus ना होता यहाँ पे तो हम इसी फॉर्म में इसको रखते। Okay, next, total number of carboxylic group. तो देखो पहले देखो ये एक होता है रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस होता है O3 zinc water, और अगर जिंक नहीं डालोगे तो ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस हो जाता है। जो 2 डिग्री एल्कीन का 2 डिग्री ये भी है और 2 डिग्री ये भी है, जैसे KMnO4 K2Cr2O7 2 degree alkene carbon का क्या बनाते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड, वैसे ही O3 water भी 2 degree alkene carbon 2 degree alkyne carbon का भी कार्बोक्सिलिक एसिड बनाता है। तो यहां से ब्रेक कर दिया पहले, अब देखो क्या बन रहा है, ये यहां तक पहुंचे, यहां तक हो गया, और इसके साथ देखो ये COOH हो गया, ये भी COOH हो गया, ये COH ये COH, यहां है डबल बॉन्ड O। अब इसको हाइड्रोलाइज किया, हाइड्रोलाइज कर दिया, हाइड्रोलाइज कर दोगे तो कोई भी एसिड डेरिवेटिव का हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या देता है, एसिड देता है। वापस से फिर बन गया देखो कुछ हमारा इस तरह का double bond O COOH COOH, इधर आ गया COOH, ये C है, इधर भी आ गया COOH। अब हीट कर दिया, हीट कर दिया तो ब्रेड रूल लग गया। देखो अल्फा पे कार्बोनिल है, इधर भी अल्फा पे क्या है, कार्बोनिल। हीट कर दिया तो CO2 निकल जाता है ब्रेड रूल के अकॉर्डिंग, तो माइनस ऑफ हो गया 2 CO2, ये गया ये गया, ये तो खत्म हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसका, इसके अल्फा पोजीशन पे तो नहीं है कुछ भी, C O two, N O two, C O H, N O two, C N, carbonyl कुछ तो नहीं है ना, इधर से है ना इधर से। तो कितने बचेंगे हमारे पास, कितने सी ओ एच बचेंगे in the final product is two C O H बचेंगे। यस, नेक्स्ट देखते हैं। इसमें देखो एस्टरीफिकेशन हमारे एनसीईआरटी में है ही, सब एनसीईआरटी से ही उठाया गया है। तो देखो इसमें पूछा है ना कि which ester does not form, आपको कोई मैकेनिज्म नहीं बताने की। देखो एस्टर अगर बनेगा तो देखो ये क्या होगा, C H three C double bond O, ये 18 है, ये ओ एच है, C two H five O eighteen है, तो ये गया मान लो इधर, ये आया इधर। तो अब देखो क्या बन रहा है, C H three C O negative के साथ 18, ये हो गया ओ एच, ये हो गया O C two H five H positive. अब आप देखो, अच्छा ये वाला देखो 18 ही है, यहाँ 18 है और यहाँ पे भी क्या है 18 है, ये भी 18 है। अगर एस्टर बनाना है तो देखो ये जब वापस ऐसे आएगा तो ये निकल लेगा, या ये H यहां पे चला गया, ये H यहां पे चला गया, तो ये भी OH है, ये भी OH है, जैसे ये OH निकल सकता वैसे ये भी OH निकल सकता। लेकिन हर प्रोडक्ट में ये C2H5OH तो रहेगा ही ना, 18 वाला प्रोडक्ट में C2H5OH 18 वाला तो रहेगा ही। हाँ ये भी OH जा सकता है, ये भी OH जा सकता है, लेकिन ये पक्का है कि ये C2H5OH वाला जो O18 है वो तो रहेगा ही रहेगा एस्टर में। अब देखो इसमें तो है, इसमें C2H5O वाला 18 है, इसमें भी है, इसमें देखो नहीं है, इसमें नहीं है। C2H5OH वाला O18 तो रहेगा ही रहेगा प्रोडक्ट में, तभी एस्टर बनेगा। तो वो तो इसमें भी है और इसमें भी, इसमें नहीं है, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये वाला नहीं आएगा। ऐसे आप कर सकते थे। How many carbonyl compound reduce Tollens reagent? Carbonyl कौन टॉलेंस रिएजेंट से रिड्यूस होता है? टॉलेंस रिएजेंट किससे रिड्यूस होता है? एल्डिहाइड से होता है। अब थ्री कार्बन का है ही बस, तो थ्री कार्बन का देखो, थ्री कार्बन का एक कार्बोनिल तो ये बना सकते हो, और एक थ्री कार्बन का एक कार्बोनिल ये बना सकते हो, और तो कोई स्ट्रक्चर पॉसिबल है नहीं। इसको वो करेगा नहीं because ये क्या है, कीटोन है, इसी को करेगा बस। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर, इजी सा।
नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट पे देखो, final product of the given reaction. देखो ये जो P2O5 होता है ना, P4O10, P4O10 डालो, चाहे PCl5 के साथ भी हीट कर सकते हो, POCl3 के साथ भी हीट कर सकते हो, ये सब डिहाइड्रेटिंग एजेंट होते हैं। H2SO4 भी डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है। तो ये क्या करता है P2O5, P2O5 क्या करेगा, माइनस ऑफ H2O कर देगा, because it is dehydrating agent, dehydrating agent. तो ये क्या करेगा, माइनस ऑफ, अब यहां से H2O एक बार निकालो तो बचेगा क्या, ET। अब बैलेंस कर दो, बैलेंस कर दो तो यही आएगा और कुछ तो आएगा नहीं। साइनाइड हो गया। अब आप जानते हो DIBL है, अभी बताया था DIBL ester anhydride acyl halide cyanide को एल्डिहाइड में बदलता है। तो ये रिड्यूसिंग और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के क्या काम है, ये आपको रटे होने चाहिए कि इसका ये काम है, इसका ये काम है, इसका ये काम है। तो साइनाइड को एल्डिहाइड में बदल दो, E T C H D I L, E T C H O, E T C H O कहां पे है, सेकेंड में। E T C H O कहां पे है, ई टी फॉर इथाइल, तो इथाइल ये हो गया, ये सी एच ओ हो गया, ठीक है। Next, how many different structural amide can undergoes Hofmann bromide. Hofmann bromide कौन देता है, अमाइड वन डिग्री होना चाहिए, वन डिग्री अमाइड, वन डिग्री अमाइड ही देता है, वन डिग्री अमाइड देता है हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन। तो देखो हमारे पास फाइव कार्बन थे, एक कार्बन तो यही उड़ा ले गया, ये कितने बन, अब बचे कितने हमारे पास, चार कार्बन। चार कार्बन के कितने स्ट्रक्चर देखो बन सकते हैं, चार का एक तो स्केलेटन ये बनता है, चार कार्बन का एक स्केलेटन ये बनता है। तो अमाइड कहाँ कहाँ लगा सकते हो, देखो यहाँ पे लगा सकते हो सी ओ एन एच टू, एक यहाँ पे आ गया, यहाँ पे भी लगा सकते हो दो हो गया, यहाँ पे लगा सकते हो तीन हो गया, यहाँ पे लगा सकते हो चार हो गया। How many different structural, structural पूछा है, मतलब आपको स्टीरियो नहीं लेना है, ठीक है। देखो यहाँ पर एक सी ओ एन एच टू लगा सकता है, अरे भाई अब इसी को तो लगाना है, तो यहाँ पे लगा सकते हो, यहाँ पे लगा सकते हो, यहाँ लगाओगे तो रिपीट कर जाएगा, यहाँ लगाओगे तो रिपीट कर जाएगा, इसमें यहाँ यहाँ लगा दो, यहाँ लगाओगे तो रिपीट करेगा, यहाँ लगाओगे तो रिपीट करेगा। तो कितने डिफरेंट स्ट्रक्चरल एमाइड बन सकते हैं जो Hofmann bromide reaction, Hofmann bromide reaction कौन देता है, वन डिग्री अमाइड देता है। तो वन डिग्री है ना, ये वन डिग्री है देखो, तो ऐसे कितने बन सकते हैं, four. Yes, next, Which of the following give one degree amine without loss? भाई कार्बन कम नहीं होना चाहिए। पहला वाला देखो, ये है Hofmann bromide reaction. Hofmann bromide reaction क्या करता है? R C double bond O N H two. तो इंट्रामोलिकुलर माइग्रेशन आपको इसी में समझाया है हमने कि इंट्रामोलिकुलर होता है और ये निकल जाता है, ये निकल के क्या हो जाएगा? R N H two. देखो दोस्तों ये वन डिग्री अमीन तो दिया बट लॉस ऑफ कार्बन हुआ है यहाँ पे, तो इसका मतलब ये तो नहीं होगा। Lithium lithium aluminium hydride, lithium aluminium hydride क्या करता है? अमाइड को, साइनाइड को, नाइट्रोएल्केन को, इमीन को, एजाइड को, इन सभी को किसमें बदलता है? Primary amine. Amide, cyanide, imine, ठीक है, और क्या बोला था? Azide, nitroalkane, nitroalkane not nitrobenzene, nitrobenzene का लफड़ा हो जाता है। Nitroalkane, azide, cyanide, amide, ठीक है, इमीन, इन सभी को किसमें बदलता है वो? वन डिग्री अमीन में। तो ये हो जाएगा तुम्हारा R C H two N H two. तो ये तो बन रहा है, ये तो बन रहा है विदाउट लॉस ऑफ। अब आप जानते हो N A B H four किसको किसको रिड्यूस करता है? Acyl halide, aldehyde, ketone, ozonide, इनको एल्कोहल में बदलता है, बाकी को नहीं करता। इमीन को भी करता है, इमीन को अमीन में बदलता है। तो अमाइड को तो इसका तो रिएक्शन ही नहीं होना है अमाइड के साथ, तो आंसर कौन सा चला जाएगा? Only second. तो नेक्स्ट पे चलते हैं इसी बात पे। When aliphatic amine is treated with, तो ये तो बता दिया है हमने आपको कि जब R N H two aliphatic amine जब ट्रीट करते हैं N A N O two H C L से, तो क्या बनता था? आर, एक बार मैं ऐसे बना देता हूं, देखो एक बार ना हमने ऐसे बनाया था एन डबल बॉन्ड ओ, ऐसे आया था, मैकेनिज्म बताया है इसका, तो बीच में से उठा लिया हमने ना। अब इसका ऐसे देखो टॉटोमेराइज करा दिया, तो ये हो गया R N double bond N O H, H C L आपने डाला है, देखो एच प्लस ये इधर आएगा, ये देखो ओ एच टू पॉजिटिव निकल रहा है। जब ओ एच टू पॉजिटिव निकलेगा तो देखो R N double bond N यहां पर आ जाएगा पॉजिटिव। अब ये लोन पेयर है, ये इधर गया, ये निकल के तो क्या निकला है देखो एन टू गैस निकली है, और यहाँ क्या बनता है कार्बोकेटायन, जिस पर वाटर रिएक्शन करके क्या बना देता है एल्कोहल। तो आपको बताया था one degree alkyl amine gives alcohol but one degree aromatic amine gives benzene diazonium salt if temperature is less than equal to five degree centigrade. तो N2 effervescence किसका निकलेगा, N2 निकलेगी तो उसमें से क्या इफरविसेंस, बुदबुदाहट सी होगी उसमें, ठीक है।
Next, correct order of carbyl carbox, correct order of carbyl amine reaction. Carbyl amine reaction भी देख ही लो। तो इसमें क्या करते हैं, R N H two, carbyl amine reaction कौन देता है, वन डिग्री अमीन देता है। पहले तो one degree amine, one degree amine, it may be aromatic, it may be aliphatic. तो इस पर क्या डालते हैं, C H C L three plus K O H डाल दिया। अब आप देखो, आप जानते हो कि C H C C L three पहले तो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, यहां से एसिड बेस होगा तो C C L two C L ये नेगेटिव आया, ये निकलता है तो क्या बनाता है, डाइक्लोरोकार्बिन। ये क्या बनता है, dichlorocarbene, and dichlorocarbene is electrophile, dichlorocarbene is electrophile. अब क्या होता है, ये आर एन एच एच ये इसका लोन पेयर इसी डाइक्लोरोकार्बिन पर अटैक करेगा, क्योंकि ये तो इलेक्ट्रोफाइल है, तो ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल। तो Lewis acid Lewis base interaction होना शुरू होगा। अब दिक, अब ये है कि कौन जल्दी अटैक करेगा इस पर, इस पर कौन जल्दी अटैक करेगा, जो अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, जिसके पास इलेक्ट्रॉन की अवेलेबिलिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। अब आप देखो ये वाला रेजोनेंस में है, ठीक है, ये इसका लोन पेयर भी रेजोनेंस में, इसका लोन पेयर भी रेजोनेंस में, इसका लोन पेयर भी रेजोनेंस में, तो, तो सभी के रेजोनेंस में है। लेकिन ये देखो क्या लगा रहा है, माइनस आई इफेक्ट डोमिनेटिंग, ये लगा रहा है प्लस are, ये लगा रहा है माइनस are, यहां कुछ नहीं लग रहा। तो प्लस आर ग्रुप क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन देकर यहां पर डेंसिटी को बढ़ा देंगे, तो जल्दी थोड़ा अटैक होगा, न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ जाएगी, है ना। ये घटा रहा है, ये घटा रहा है, ये कुछ नहीं कर रहा है। तो सबसे ज्यादा प्लस are देकर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन को बढ़ा रहा है वहां पे, तो सबसे जल्दी अटैक करने का चांस किसका है, आर का। तो आर देखो यहां पर भी है, आर यहां पर भी, और सबसे लास्ट में अटैक करने का जहां पे जिसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी कम होगी, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप न्यूक्लियोफिलिसिटी को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। तो minus R, R is dominate over inductive effect. तो सबसे कम किसका होना है, क्यू का, वो भी इसमें देखो बराबर ही है। अब इसका और इसका देख लेते हैं, यहाँ माइनस आई से इसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी को घटा रहा है, यहाँ कम से कम घटा तो नहीं रहा है, तो ये मोर न्यूक्लियोफिलिक होगा दिस। तो कहने का मतलब है आर के बाद कौन सा हो जाएगा, पी। आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट, एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट। तो देखो आप एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट। तो अब आप देखो इसमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, C H three M G B R negative, तो ये गया इधर, ये देखो जी अटैक हो गया यहाँ से, तो ये क्या बना रहा है, ये इधर आया ओ नेगेटिव, ये हो गया एम ई। अब आप जानते हो ये वापस आएगा, ये इधर निकल लेगा, तो वापस आ गया तो क्या बना, O negative, one two three four, one two three four, one two three four, ये गड़बड़ हो गया, one two three four, one two three four पे ये आ गया ऐसे, ये हो गया ओ नेगेटिव, यहाँ double bond O M E आ चुका है, एक्सेस में डाल रखा है। फर्दर रिएक्शन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, फर्दर रिएक्शन हो सकता है कि नहीं, तो इस पर फर्दर रिएक्शन करा दो, C H three M G B R, ये वापस इधर गया, ये नेगेटिव का अटैक हो गया यहाँ पे, one two three, one two three four, one two three, one two three four, ये इधर आ गया, ये इधर, ये इधर, ये इधर, ऐसे, यस। और यहां पर क्या हो गया, O negative M E M E हो गया, दो बार एम ई आ चुका है। अच्छा अब क्या करना है जरा पीछे से देख लेते हैं। एच थ्री ओ पॉजिटिव डाल दिया, ठीक है। अब इस पर जब एच थ्री ओ पॉजिटिव डाल दोगे तो सब एच एच चला जाएगा यहाँ पे, देखो यहाँ पे हो गया ओ एच, यहाँ पे हो गया ओ एच, ये इधर, ये इधर, ऐसा कुछ आ जाएगा। फिर उसके बाद क्या है, बैक करते हैं, पीसीसी। पीसीसी क्या करता है, पीसीसी क्या करता है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो वन डिग्री टू डिग्री अल्कोहल को किसमें बदल देता है, कार्बोनिल में, थ्री डिग्री को नहीं करता। अब देखो ये थ्री डिग्री है जबकि ये क्या है, टू डिग्री है, तो वन डिग्री टू डिग्री अल्कोहल किसमें बदलता है, कार्बोनिल में, और बेटर होता है for one degree alcohol, for the oxidation of one degree alcohol. तो अब देखो क्या हो जाएगा, ये तो कार्बोनिल में गया, ये तो कार्बोनिल में गया, one two three four, one two three four, और बाकी एच सच रहेगा, बाकी एच सच रहेगा, थ्री डिग्री को टच नहीं करता, ठीक है। तो अब बैक करके देख लेते हैं कौन सा आंसर जा रहा है हमारा। ये फर्स्ट आंसर चला जाएगा, ये वाला देखो, ये फर्स्ट आंसर चला जाएगा, फर्स्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखो भाई मेजर प्रोडक्ट कंसंट्रेटेड NaOH, और देखो इनके पास अल्फा H क्या है, जीरो। कंसंट्रेटेड NaOH क्या देता है, कैनिजारो, कैनिजारो। अब यार यहां पर भी, यहां पर भी कैनिजारो रिएक्शन को कौन सपोर्ट करता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो देखो इसका माइनस are इस पर तो लगेगा लेकिन इस पर नहीं लगेगा। So this is more reactive than this for Cannizzaro. तो <coughs> OH का अटैक पहले इस पर होगा, जिस पर OH का अटैक होता है उसी का कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट बनता है, उसी का कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट बनता है। तो एक बार मैं फटाफट लिख देता हूं इसको ऐसे, NO2 इस पर अटैक किया तो इसका तो कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट बन गया, तो दूसरे वाले का क्या बनेगा, ये बनेगा। अब इसमें H plus डाल के हीट किया तो H plus, अब थोड़ा सा इसको ओपन करते हैं, NO2 H plus डालकर हीट किया, H plus डालकर हीट किया, ये हो गया हमारा CH2OH। H plus डालकर जब हीट करोगे तो हम आपको याद होगा एस्टरीफिकेशन हो जाता है। In acidic medium alcohol acid के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, एस्टर। तो देखो ये इधर गया, ये अटैक मार देगा यहां से, ये वापस ये निकल लेगा यहां से ना, तो साइक्लाइजेशन भी हो गया साथ साथ। तो ये क्या बन रहा है, इधर देखो ये NO2 तो है अपनी जगह, और इधर देखो क्या बनेगा, C double, कितने का रिंग बन रहा है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये इस टाइप का कुछ बन जाएगा। तो पहले क्या हुआ, cross Cannizzaro, intramolecular Cannizzaro reaction. This is more reactive than this because it is affected by minus R group, minus R effect of NO2 and electron withdrawing group supports Cannizzaro reaction. तो इस पर OH का पहले अटैक होगा, क्योंकि इस पर माइनस आर से ना यहाँ पॉजिटिव चार्ज करेक्टर बढ़ जाएगा, तो जल्दी से OH अटैक करेगा। जिस पर OH अटैक करेगा उसका कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। तो दूसरे का क्या बनेगा, एल्कोहल बना दिया। एसिड H plus दिया ही है तो H plus लेके फिर अंदर अंदर क्या हो जाएगा, एस्टरीफिकेशन। कार्बोक्सिलिक एसिड एल्कोहल का रिएक्शन होता है in the presence of acidic medium, HCl डालते हैं तो क्या बनता है, H2SO4 भी डालते हैं तो क्या बनता है, एस्टर। तो इंट्रामोलिकुलर एस्टरीफिकेशन हो गया। तो देखो मैकेनिज्म बेस्ड था उसी एनसीईआरटी से। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट है what is the final major product of the following. तो देखो वैसे तो देखो ये हमारे पास ये एसिडिक हाइड्रोजन है, तो पहले तो आप जानते हो बेस डाले हो तो पहले तो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा। तो one two three four five, one two three four, one two three four five, ये लो जी, पहले तो एसिड बेस रिएक्शन हो गया Na। दूसरा इसमें आपने डाल रखा है बी आर, तो अब देखो ये न्यूक्लियो, ये B R good leaving group है, ये अटैक कर दिया यहां से। तो देखो अब क्या बन रहा है इसमें, one two three four, one two three four five, ये ट्रिपल बॉन्ड है, और देखो थ्री वन टू थ्री, तीन और आ गए यहां से, तीन और आ गए यहां से। अब इसमें आप H G S O four H two S O four का रिएक्शन करा रहे हैं, कुशेरो रिएक्शन बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, कुशेरो, जो एल्काइन का क्या बना देता है, कार्बोनिल। तो डायरेक्ट मैं बता दे रहा हूं भाई इसको, कुशेरो हो गया ये ना, कुशेरो, ये कुशेरो रिएक्शन, तो एल्काइन का कार्बोनिल। तो आंसर कौन सा चला जाएगा हमारा, थर्ड। यस, नाम नहीं है कुशेरो बट एनसीईआरटी में H G S O four H two S O four का तो है ही रिएक्शन। नेक्स्ट चलते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग रिएक्शन. तो बेयर्स रिएजेंट क्या करता है, डाई ऑल बनाता है, सिन डाई ऑल। तो पहले तो देखो इसका हो गया सिन डाई ऑल। अब ये इसको बोलते हैं लिमक्स रिएजेंट या पर आयोडिक एसिड, जानते हो ना। तो पर आयोडिक एसिड के साथ जब इसमें NaIO4 डालोगे H plus में, तो इसका ऑक्सीडेशन कर देता है। और ऑक्सीडेशन करता है कैसे, विसिनल डाई ऑल या विसिनल एक कार्बोनिल हो एक अल्कोहल हो, तो उनको क्या करता है, ऑक्सीडाइज करता है। और होता क्या है, अल्कोहल को किसमें बदलता है, कार्बोनिल में। कार्बोनिल किसमें बदलता है, COH में। COH को किसमें बदलता है, CO2। तो कार्बोनिल को किसमें बदल देगा, ये देखो जी, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया। तो ये देखो कीटोन पार्ट है, ये कीटोन का पार्ट है ना, और ये क्या है, एक एल्डिहाइड है। अब मिलाते हैं इसमें, it has only aldehydic functional group, गलत हो गया, it has only, it has aldehyde and ketone, ये थर्ड आंसर जो हमारा सही हो जाएगा। पर आयोडिक, पर आयोडिक एसिड के साथ आप ऑक्सीडेशन में आपने किया है अल्कोहल में, वेरी मच इजी।
Next, an optically active organic, पहले तो ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए। मॉलिक्यूलर फार्मूला ये दिया है। अब देखो C C five H twelve O. अच्छा देखो सब चूंकि अल्कोहल है तो हमें इसमें ये दिमाग नहीं लगाना है कि C two H five H twelve और कौन सा स्ट्रक्चर होगा, तो अल्कोहल ही होगा। कह रहा है सी फाइव एच ट्वेल्व जो एक्स है ना वो एक ऑप्टिकली एक्टिव है। ऑप्टिकली एक्टिव क्या है? अल्कोहल, क्योंकि सब ऑप्शन में अल्कोहल दिया, तो ऑप्टिकली एक्टिव कोई अल्कोहल ढूंढो। देखो ये नहीं है, ये नहीं है, नो कायरल सेंटर, यहां है, देखो यहां है, यहां है, देखो एच, ये कायरल है, यहां देखो एच, ये कायरल है, तो ये दोनों तो नहीं हो सकते, ये दोनों हो सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ये दोनों ऑप्टिकली एक्टिव हैं। अब उसके बाद क्या कह रहा है, on oxidation with this gives a chiral. अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन कर दूं तो देखो ये क्या देगा, ऑक्सीडेशन किया वन डिग्री अल्कोहल का, एक मिनट, वन डिग्री है, वन डिग्री अल्कोहल का क्या बनता है, C R O three H two S O four, K two K M N O four, K two C R two O seven, ये सब कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं। तो वन डिग्री अल्कोहल का ये क्या बना देगा, one two three four, one two three four, तो ये बना दिया सी ओ एच, यहां पर है मिथाइल, ये एच है। दोस्तों ये अभी भी ऑप्टिकली एक्टिव है, लेकिन अगर टू डिग्री का करते हैं, ये टू डिग्री अल्कोहल है, जब इसका करोगे one two three four five, one two three four five, ये बना देगा ये, it is optically inactive, it is optically inactive. तो आंसर कौन सा चला जाएगा, second. Next, which reagent below cannot reduce an acid chloride into aldehyde? Acid chloride को एल्डिहाइड में कौन नहीं बदलता? तो देखो DIBAL, DIBAL क्या करता है, एसिड क्लोराइड को एल्डिहाइड में बदलता ही है, ठीक है। ये रोजनमुंड है, एसिड क्लोराइड को एल्डिहाइड बदलता है, ये नहीं करेगा, तो ये आंसर हमारा हो गया। यस, नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं। ये कह रहा है एक हाइड्रोकार्बन है, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस करके ये करना है, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस कराना है। तो कोई ऐसा करते हैं, और जो उसके बाद जो प्रोडक्ट बनेगा वो टॉलन टेस्ट भी देना चाहिए। टॉलन टेस्ट का मतलब है कि कार्बोनिल हमारा जो बने वो एक एल्डिहाइड हो।
रिडक्टिव ओजोनोलिसिस आप पता होगा आपको। Give positive Tollens test as well as iodoform test, मतलब इसमें एल्डिहाइड ग्रुप भी होना चाहिए और मिथाइलेटेड ग्रुप भी होना चाहिए, मिथाइलेटेड ग्रुप भी। ऐसा कोई लो पकड़ो, देखो तो जैसे इसी का मैं करके देख लेता हूं, सेकंड का एक बार सेकंड का करके देख लेते हैं। ये है, तो अब आप देखो, अब आप देखो जब रिडक्टिव ओजोनोलिसिस करते हैं, that is O three zinc water, O three zinc water, तो ब्रेक किया, double bond O double bond O, तो क्या बन रहा है देखो, डबल बॉन्ड ओ यहां पे आ जाएगा एच, यस, और देखो यहां भी आएगा डबल बॉन्ड ओ और साथ में आएगा एम। तो ये जो कार्बोनिल बना है बाय रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, यहां से ये क्या देगा, आयोडोफॉर्म मिथाइलेटेड है, और चूंकि इसमें एल्डिहाइड भी है तो टॉलेंस भी दे देगा। तो आंसर हमारा तो सेकंड जा रहा है, बाकी ये भी आप चेक कर सकते हो ऐसे ही। Next, how many different structural alcohol can oxidize into ketone. तो अल्कोहल कैसा होना चाहिए भैया, टू डिग्री होना चाहिए। टू डिग्री को C R O three H plus, K M N O four, K two C R two seven, two degree alcohol को किसमें बदलते हैं, कीटोन में। तो हमें सी फाइव एच ट्वेल्व का टू डिग्री अल्कोहल हमें पता करना पड़ेगा, कितने टू डिग्री अल्कोहल बनेंगे। तो सी फाइव एच ट्वेल्व के कितने स्केलेटन बन सकते हैं, एक तो ये स्केलेटन, तो यहाँ पे देखो एक टू डिग्री अल्कोहल यहाँ बन सकता है, एक टू डिग्री अल्कोहल यहाँ बन सकता है, दो तो इसके बन गए। पांच कार्बन, फाइव कार्बन का एक स्केलेटन ये बनता है, टू डिग्री अल्कोहल एक यहाँ पे आ जाएगा। स्ट्रक्चरल है ध्यान रखना, यहां पर थ्री डिग्री आएगा जबकि यहां यहां वन डिग्री आएगा। फाइव कार्बन का एक स्केलेटन ये भी बनता है, यहां पर कोई भी टू डिग्री नहीं आएगा। तो टू डिग्री देखो एक यहां पे आ सकता है, एक यहां पे आ सकता है। यहां लगाओगे कॉमन, इस इस स्केलेटन के साथ टू डिग्री सिर्फ यहां पे आ सकता है, बाकी नहीं आ सकता। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, फोर। थ्री ऐसे स्ट्रक्चरल अल्कोहल बनेंगे जो टू डिग्री होंगे, जिनको C R O three H plus oxidise करके क्या बनाएगा, कीटोन बना सकता है।
नेक्स्ट चलते हैं, which of the following will give racemic mixture. ये देखो रिड्यूसिंग एजेंट है, रेसमिक मिक्सचर, तो ये क्या करता है, कार्बोनिल का अल्कोहल बनाता है। अब हम कौन सा पकड़ लेते हैं, देखो सेकंड आंसर चला जाएगा। इसका अगर मैं रिडक्शन कर दूं तो ये ये बनाएगा OH, और जो ये OH बन रहा है ये क्या है, कायरल, यस कायरल है एक, तो इसका क्या बनेगा, एक आर भी बनेगा एक एस बनेगा। ए, ये मिक्सचर कौन सा हो जाएगा, मिक्सचर कौन सा हो जाएगा, रेसमिक, रेसमिक। एक कायरल पे दो बनता है ना, एक आर एक एस, तो ये हो गया हमारा। बाकी भी आप चेक कर सकते हैं। Next, which is most suitable reagent for the following transformation. अब आप देखो इसको कंजर्व रखना है और इसको एल्केन में, हम जानते हैं कार्बोनिल को एल्केन में कौन बदलता है, क्लीमेंशन वोल्फ किशनर, ठीक है। ये देखो है, ये क्या है, वोल्फ किशनर है, वोल्फ किशनर रिडक्शन। ये वाला क्या है, क्लीमेंशन रिडक्शन। अब आप जानते हो NaBH4 carbonyl का अल्कोहल बनाएगा, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड कार्बोनिल का भी अल्कोहल, कार्बोक्सिलिक एसिड का भी अल्कोहल बनाएगा, तो ये दोनों तो बेकार ही हैं, ये दोनों हमें ये प्रोडक्ट तो नहीं दे सकते। क्लीमेंशन या वोल्फ किशनर दे सकता है because they converted, they converts carbonyl into alkane. अब है यहाँ पे एसिडिक ग्रुप है, एसिडिक ग्रुप है, एसिडिक है, इसमें देखो क्या डाल रखा है हमने, बेस। तो इसका मतलब अगर मैं वोल्फ किशनर डालता हूं तो उसके लिए ये कंपाउंड तो बेस सेंसिटिव ग्रुप डाल रखा है कि नहीं डाल रखा, एसिड बेस रिएक्शन होने का चांस है, तो इसका कुछ का कुछ ही हो जाएगा। इसमें देखो डाल रखा है एसिड, अब एसिड एसिड से तो रिएक्ट करेगा नहीं, तो Best रिएजेंट हमारा इसमें कौन हो जाएगा, फर्स्ट। ये भी कर सकता है but there is a base, तो वो एसिड बेस रिएक्शन करके कुछ और भी बना सकता है, ठीक है। जबकि हमें इसको क्या रखना है, कंजर्व रखना है। तो Best रिएजेंट कौन सा हो गया, क्लीमेंशन वाला। Next, the most probable product, most probable product. अब देखो ये, ओके देखो ये तो हो गया H, यहां हो गया डबल बॉन्ड, यहां हो गया Cl। अब देखो ये नेगेटिव है यहाँ पे, ये सब्स्टिट्यूशन भी दे सकता है यहां से और एडिशन भी दे सकता है। आप जानते हो addition is more, the rate of addition reaction is greater than the substitution because this site is more reactive, क्योंकि यहाँ पाई बॉन्ड है, ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज कैरेक्टर ज्यादा होगा। यहाँ तो सिग्मा बॉन्ड है और ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज कैरेक्टर कम होगा। तो पहले इसका अटैक हो गया। अब जब इसका अटैक होगा देखो क्या बन रहा है, ये H है, यहाँ हो गया O नेगेटिव, यहाँ हो गया ME, यहाँ हो गया Cl। उसके बाद क्या है, साइक्लाइजेशन हो गया, H प्लस, H प्लस अगर डाल रहे हो तो यहाँ OH हो जाएगा, OH का भी आप चाहे तो ऐसे कर सकते हो, ये कर सकते हो। तो देखो साइक ये आंसर हमारा आ गया। Intramolecular nucleophilic substitution, intramolecular nucleophilic substitution, cycle बन गया, इजी सा है। नेक्स्ट देखो मैच द फॉलोइंग, तो अब या तो ये तो इजी सा ही लग रहा है। देखो ये क्या है, सिनेमल, सिनम, सिनम बोलते हैं ना, सिनामी, COH होता है तो यहाँ पे तो क्या बोलते थे, सिनामिक एसिड, तो एल्डिहाइड है तो सिनमल्डिहाइड हो गया। सिनमल्डिहाइड मतलब ए का क्या होगा, थ्री, ए का थ्री यहाँ है, ए का थ्री यहाँ पे। अब ये देखो क्या है, सैलिसल्डिहाइड है। किससे बनाते थे सैलिसल्डिहाइड, राइमर टाइमन रिएक्शन थे। तो सैलिसल्डिहाइड बी का कहाँ क्या हो जाएगा, सैलिसल्डिहाइड है ही नहीं, बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट सिर्फ इसी में है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। वैनिलिन का स्ट्रक्चर याद रखिएगा, ये इसलिए डाला गया है क्योंकि इसका आईयूपीसी नेम या कुछ भी पूछा जा सकता है, वेनिलिन एनसीईआरटी में है ये, ठीक है, इसलिए डाल दिया गया है। यस, बाकी आंसर तो आ ही जाएगा आपका। नेक्स्ट देखते हैं, सेलेक्ट क्रो, अच्छा ये तो इटार्ड रिएक्शन हमने आपको बताया था, इटार्ड रिएक्शन कि इटार्ड रिएक्शन में टॉलुइन पर C R O two C L two hydrolyse जब करते हैं तो क्या बनता है, बेंजल्डिहाइड। तो बीच में एक कॉम्प्लेक्स बनता था, वो बताया था अभी, ये आंसर हमारा चला जाएगा C H O C R O S C L two का ट्वाइस कॉम्प्लेक्स बनता है। मैकेनिज्म हमें नहीं करना है, बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा मैकेनिज्म है, तो डायरेक्ट ही आपको याद रखना है। इसमें देखो डाइल्यूट NaOH, ये भी बड़ा अच्छा वैसे एग्जांपल। देखो पहला क्या दिया है, H C double bond O H, ये हो गया। ये देखो हमारे पास है सी एच टू एच, ये थोड़ा सा हमने जैसे एल्डोल कंडेंसेशन सभी पढ़े हैं, तो एल्डोल कंडेंसेशन पढ़े हैं कि रटे हैं उसके लिए भी ये क्वेश्चन उसी उसी के लिए। तो देखो इसके पास अल्फा मतलब एसिडिक एच है, एसिडिक, एसिडिक एच है। तो अब आप जानते हो अल्फा एच, अल्फा हाइड्रोजन है ना ये, तो बेस क्या करेगा, पहले तो एसिड बेस रिएक्शन करा देगा, तो क्या बना देगा ये C H two negative N O two.
अब देखो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो जाएगा। यहाँ से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होगा तो क्या बनेगा, C H two O H कर दे रहा हूं, वैसे तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा बट वो देखो डाइल्यूट है तो वाटर से H ले लेगा। यहाँ पे आ गया C H H N O two. अब उसमें देखो हीट भी किया है, हीट तो हीट करोगे तो क्या होगा, वाटर निकल जाएगा, माइनस ऑफ एच टू, तो क्या बन जाएगा इसमें, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा। तो ये बिल्कुल सेम एल्डोल कंडेंसेशन का था, बट उसमें क्या क्या सबस्ट्रेट चेंज कर दिया गया था, सेम कंसेप्ट है बिल्कुल एल्डोल कंडेंसेशन का। Next, identify the starting reagent for the mixed aldol. देखो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए ना कि यार ये एल्डोल से बना है तो स्टार्टिंग क्या था, तो कुछ करना थोड़ी ना होता है इसमें। देखो इसमें क्या करो, ये डबल बॉन्ड को करो ब्रेक अपने से, और जिधर कार्बोनिल हो उधर तो लगाओ H2, और जिधर कार्बोनिल ना आए उधर बना दो कार्बोनिल अपने से। डबल बॉन्ड के यहां ब्रेक किया, जिधर कार्बोनिल वाली साइड वाले कार्बन पे तो H2 लगा दो, और उसके जिधर कार्बोनिल नहीं उस कार्बन पे लगा दो सी डबल बॉन्ड। तो क्या बन रहा है देखो क्या बन रहा है, CHO benzaldehyde plus M E C double sorry M E, ये क्या हो जाएगा CH2, और ये हो गया C double bond O, E T का मतलब ये हो गया, ई टी का मतलब ये हो गया। तो ये क्या हो जाएगा one two three four five, three pentanone, three pentanone, और ये क्या हो गया बेंजल्डिहाइड। ऐसा कहां पे है, बेंजल्डिहाइड और थ्री पेंटेनोन, ये आंसर हो गया। ठीक है, next, major product of the following reaction. फिर देखो कैनिजारो कंसंट्रेटेड NaOH डाल दिया। अब देखो ये एल्डिहाइडिक पार्ट है, ये कीटोनिक पार्ट है। Aldehyde is more reactive than ketone, तो इसको बना ही लेते हैं। C six H five C double bond O C double bond O H. अब देखो ये बेस अल्फा हाइड्रोजन तो है ही नहीं हमारे पास, ये अटैक हो गया। ये क्या बनेगा C six H five O H H O negative. तो याद होगा आपको कैनिजारो रिएक्शन में कि हाइड्राइड ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो ये इधर आया, ये इधर गया, ये हाइड्राइड का ट्रांसफर हो गया। तो क्या बन रहा है देखो, C six H five, finally it become O H, finally कर दे रहा हूं इसको C double bond O O negative, ये ऐसा कुछ आएगा। एक्चुअली होता क्या है, जैसे देखो यहाँ नेगेटिव आया, वैसे तो यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, ये प्रोटॉन ट्रांसफर हो जाता है, प्रोटॉन ट्रांसफर हो जाएगा तो ये इस फॉर्म में रहेगा। तो ऐसा कोई फॉर्म है, अच्छा ऐसा तो नहीं, बाद में H plus भी डाल दिया, तो जब H plus डालोगे इस पर तो ये COH हो जाएगा बस, और क्या। ऐसा कहीं कुछ है, ये देखो यहाँ पे अगर ये H plus नहीं डालते तो आंसर कौन सा चला जाता, सेकेंड आंसर चला जाता। H plus डाला तो H plus फिर फर्दर ये लेके काम कर लेगा अपना ना। तो एक तरह का इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो रिएक्शन का एक एग्जांपल था। Which is best hydride donor. Cannizzaro reaction में हाइड्राइड ट्रांसफर होता है। H minus कौन देगा, जिसके पास इलेक्ट्रॉन होगा। इलेक्ट्रॉन किसके पास ज्यादा होगा, जिसके साथ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे होंगे ज्यादा। तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप देखो ये है, ये है, ये, इसमें electron withdrawing group, electron withdrawing group, यहाँ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप एक ही लगा हुआ है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप इसके पास है। तो कोई किसी को इलेक्ट्रॉन देना, हाइड्राइड H minus देना है, H minus electron लेके निकल रहा है, तो लेके निकल रहा है तो किसी ने दिया होगा, देगा कौन, जिसके पास इलेक्ट्रॉन देने वाले होंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। तो which has more electron donating group, the compound which has more electron donating group act as a best hydride transferring agent. तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट चलते हैं, IUPAC name of citric acid. Citric acid क्या होता है, इसमें तो कुछ है ही नहीं यार, साइट्रिक एसिड यही होता है यार, C O O H C O H। वैसे तो देखो इसमें इसके आंसर और भी हो सकते हैं, आप नंबरिंग देखो एक तो यहां से भी कर सकते हो, तो ये आ रहा है देखो प्रोपेन टू हाइड्रोक्सी, पहले तो टू हाइड्रोक्सी प्रोपेन, और यार एक एक सी ओ एच और आएगा, सी ओ एच ये आएगा, हाँ two hydroxy propane one two three tri carboxylic acid, ये तो आ रहा है। तो आपको याद होगा आईयूपीएसी नेम में आपने पढ़ा होगा कि अगर कार्बन कंटेनिंग ग्रुप दो से ज्यादा दो से ज्यादा अगर एक ही चेन से डायरेक्ट जुड़े हों, दो से ज्यादा अगर एक ही चेन से डायरेक्ट जुड़े हों तो वो वर्ड रूट के क्या होंगे, बाहर ही होते हैं, इनको वर्ड रूट में आप नहीं ले सकते। तो वर्ड रूट हमारा क्या हो जाएगा, one two three, propane one two three tri carboxylic acid. तो वही चीज यहां पर भी है, तो आंसर ये, ठीक है।
नेक्स्ट, ग्रिग्नार्ड एस्टर पर रिएक्शन देखो कराया है एक्सेस में, एक्सेस में करा दिया। तो इसको मैं ईटी लिख देता हूं, ET C double bond O O M E, Grignard agent excess में है, तो ये देखो इधर गया, ये इधर आया। अब देखना ध्यान से, यहाँ नेगेटिव आया, ये फिर वापस आएगा, ये निकल जाएगा यहाँ से। पहले क्या बनेगा, E T C double bond O M E. Further reaction हो सकता है M E M G B R का, ये इधर गया, ये इधर गया, तो ये क्या बन जाएगा, E T O negative M E M E. Water डाला, यहाँ एच आ जाएगा। तो थ्री डिग्री अल्कोहल बनना है जिसमें दो एम ई होना चाहिए और एक C two H five O H, C two H five, two M E one C two H five, ये आ गया आंसर, दो M E one C two H five, तो ये आंसर आ गया हमारा। Next, for the given reaction, देखो ये क्या होता है, वीक न्यूक्लियोफाइल है, न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल वैसे क्या होते हैं, वीक होते हैं। तो एक होता है वन टू एडिशन, एक होता है वन फोर एडिशन। तो वीक जो होते हैं, जैसे आर एम जी एक्स है, R M G X, R L I, ये क्या देते हैं, मेजर जो देते हैं वन टू एडिशन। लेकिन R two C U L I, R two Z N, R two C D, ये सब वीक न्यूक्लियोफाइल बनाते हैं। तो ये मेजर क्या देते हैं, वन फोर एडिशन देते हैं एज अ मेजर प्रोडक्ट। अब देखो कैसे हो रहा है, तो जैसे देखो डबल बॉन्ड ओ, इसमें आपने डाल दिया है H plus, तो H plus क्या इधर अटैक हुआ, तो ये देखो क्या बन रहा है, O H positive, यहाँ है डबल बॉन्ड, तो देखो ये इधर खींचा, ये इधर आ गया, और C two H five O H positive negative, तो ये आएगा इधर। तो देखो क्या बन रहा है इससे, ये आ गया, देखो यहाँ ऐसे ये ओ एच और ये फाइनली हो जाएगा O C two H five. ये क्या है देखो, एक H यहाँ पे आया है, तो वन टू थ्री वन वन टू थ्री फोर, और दूसरा तो ये अगर वन है तो दूसरा किस पर आके जुड़ा है, वन फोर पे। This is one four addition. ऐसा भी हो सकता था कि ये इधर जाए और ओ सी टू एच फाइव यहीं पे अटैक कर दे, तो उसको बोलेंगे वन टू एडिशन। जैसे ये हमने घुमाया था ना, ऐसे घुमाया, जैसे यहाँ पॉजिटिव आया होगा, यहाँ पॉजिटिव, तो ओ सी टू एच फाइव यहीं पे अटैक कर दे, तो उसको बोल देंगे वन टू। बट चूंकि वीक न्यूक्लियोफाइल है तो वीक न्यूक्लियोफाइल मेजर प्रोडक्ट क्या देते हैं, वन फोर एडिशन देते हैं। ये बन गया। अब देखो ये क्या है, इनॉल है, इनॉल है, तो इनॉल है तो दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा, टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म हो गया तो क्या बना, double bond O, yes, O C two H five. ऐसा कहां पे है, Next, in the reaction given below, तो देखो अब देखो स्ट्रांग है ना ये, स्ट्रांग तो वन टू एडिशन देगा major, Grignard reagent, methyl lithium, तो ये देखो ये इधर गया, ये वन टू हो जाएगा। जबकि ऐसा भी हो सकता था ये इधर जाता, ये इधर जाता, ये यहाँ पे अटैक करता, बट चूंकि स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल वन टू एडिशन ही मेजर प्रोडक्ट देते हैं। अब देखो इसमें क्या है, ये क्या बन रहा है, ये हो गया ओ नेगेटिव, यहाँ डबल बॉन्ड। अब H plus भी है, एक एक ये भी आएगा, Me भी आएगा। H plus लिया और हीट भी डाला, तो देखो H plus पहले तो इसका बनाएगा एल्कोहल ना, H plus तो ज्यादा ही है, वो फर्दर क्या करेगा, इस पर अटैक करके इसका डिहाइड्रेशन कर देगा। इसका क्या करेगा, डिहाइड्रेशन, ई वन मैकेनिज्म। तो ये कुछ इस टाइप का बन जाएगा, इस टाइप का बन जाएगा। फर्दर निकाल के डिहाइड्रेशन कर दिया, हीट डाल रखा। इस कंपाउंड, इसको क्या बोलते हैं, आइसोप्रीन बोला जाता है। हमारे एनसीईआरटी में आइसोप्रीन दिया हुआ ना, तो ये आइसोप्रीन बनाता है, ठीक है। Next, consider the following reaction. तो देखो ये क्या है, क्लीमेंशन रिडक्शन, तो एल्केन बना दिया। वोल्फ किश्नर रिडक्शन, एल्केन बना दिया। रेड फास्फोरस एच आई भी बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है, इसको बारे में बोल देता हूं। रेड फास्फोरस एच आई जो होता है ना, रेड फास्फोरस एच आई क्या करता है, कार्बोक्सिलिक ना, हैलाइड, कार्बोनिल, एल्कोहल, ठीक है, इन सभी को किसमें बदलता है, एल्केन में।
एल्केन। खतरनाक टाइप का रिड्यूसिंग एजेंट है, ये भी हमारे एनसीईआरटी में है 11th class की। तो देखो ये भी इसको क्या करेगा, एल्केन में बदल देगा। तो सभी में देखो A is B, A B C, A third answer हो जाएगा। सब ए बी सी सब क्या है, एल्केन है। तो रिड्यूसिंग एजेंट का तो भाई देखो याद तो करना पड़ता है। Next, in the reaction acetophenone with KOH, तो एसिटोफिनोन देखो पहले बनाते हैं, एसिटोफिनोन तो ये हो गया, इस पर हमने डाला KOH plus I to, तो ये कौन सा रिएक्शन है, आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म रिएक्शन। तो कह रहा कितने मोल OH लगेगा, तो देखो तीन मोल तो यहीं पे लग जाएगा, तीन बार OH अटैक करेगा, तीन बार नेगेटिव आएगा, तीन बार आयोडीन उस पर चिपकेगा। तो देखो पहले तो पहले क्या बनता है, C double bond O C I three, three, three times I आया, इसका मतलब थ्री टाइम्स OH ने यहां से H को हटाया होगा, एसिडिक हाइड्रोजन है, नेगेटिव आया होगा, नेगेटिव आई से आई पॉजिटिव से थ्री टाइम्स, तीन बार तो यहीं पे हो गया। अब देखो चौथी बार OH नेगेटिव, ये अब देखो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो गया, O negative OH C I three, ये वापस आ जाएगा, ये बेटर लिविंग ग्रुप है, निकल लेगा यहां से, तो क्या बन, बनेगा, C O O H plus C I three negative. अब देखो ये एसिड है, ये बेस है, तो प्रोटॉन ट्रांसफर हो जाएगा, H plus transfer, तो हमारा फाइनली क्या हो जाएगा, C O O negative plus C H I three. तो एक मोल यहां यूज हुआ, थ्री मोल यहां यूज हो गए, तो अपन इसमें Best आंसर कौन सा चला जाएगा, four mole. Yes, iodoform reaction है एक तरह का। Next, which of the following reaction can be used to prepare this compound. और सब में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन है, ठीक है। तो अब आप देखो एस्टर पर टू टाइम्स रिएक्शन होगा, ये देखो इधर आया, ये इधर गया, ये वापस इधर जाएगा, ये निकल लेगा, तो देखो क्या बना, double bond O P H हो गया। और भी एक बार और हो ही सकता है इस पर, can be, can be used. दूसरा बार रिएक्शन पी एच नेगेटिव, तो ये देखो ये हो गया पी एच, ये फाइनली ओ एच हो जाएगा, यहाँ पे पी एच आएगा, बन गया P H P H E T.
तो ये तो हो ही रहा है। दूसरा वाला, दूसरा जो है वो यही तो है, दूसरा जो है वो यही है, इसका मतलब ये भी हो गया, ये भी हो गया। तीसरे वाले में देखो, इसको इधर घुमाओगे E T minus, E T minus का अटैक होगा, तो ई टी माइनस का अटैक होगा तो क्या बनेगा, P H, finally it become O H, P H, और यहाँ पे क्या आया है, ई टी आया। तो सारे से बन सकता है, वन टू थ्री सभी से बन सकता है। It is new, it is an example of nucleophilic addition. Okay, next पे चलते हैं। नेक्स्ट <clears throat> final, तो देखो NaCN के साथ अब या तो ये Cl जाएगा, ये तो रेजोनेंस में है तो ये तो नहीं जाएगा, ये जाएगा। तो पहला क्या बना, Cl CH2CN। अब आप देख लो, हाइड्रोलाइज कर दिया 70% H2SO, H3O positive भी लिखते हैं इसको, तो इसका तो साइनाइड का क्या बनता है, carboxylic, CH2COOH, ये हो गया Cl, यहां तक पहुंचा दिए, ये A हो गया। उसके बाद देखो इसमें डाला है soda lime, soda lime, soda lime reaction क्या होता है, डीकार्बोक्सिलेशन, मतलब CO2 निकाल देता है उसका। सोडा लाइम का काम क्या है, डीकार्बोक्सिलेट करना। प्लस वन के एनसीईआरटी में है ना सोडा लाइम, हमारे उसमें भी है, कार्बो, कार्बोक्सिलिक एसिड में भी है। तो सोडा लाइम करोगे तो ये तो CO2 निकाल देगा डीकार्बोक्सिलेशन। तो फाइनली यहाँ पे क्या बच गया, देखो यहाँ हो गया Cl, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा CH3। फिर उसके बाद देखो टू इक्विवेलेंट Cl2 डाला है, अब इसको हटाकर टू इक्विवेलेंट Cl2 डाल के हाइड्रोलाइज किया है। आगे बढ़ते हैं, तो इसमें two equivalent Cl2 light है, तो free radical mechanism, free radical mechanism हो जाएगा, दो बार यहाँ पे आ जाएगा Cl, तो ये क्या हो जाएगा CHCl2, hydrolyse कर दिया तो दो Cl की जगह क्या आ जाएगा, दो Cl की जगह क्या आ जाएगा, CH2OH आएगा। और एक कार्बन पे दो हाइड्रोक्साइड क्या होते हैं, अनस्टेबल होते हैं जनरली, तो ये तुरंत क्या बना देते हैं, माइनस ऑफ H2O, ये बना देगा आपका C double bond CHO हो गया, और यहाँ पे क्या आ गया Cl। ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट हो गया। तो आप जानते हो ना एक कार्बन में दो हाइड्रोक्साइड अनस्टेबल होते हैं। तो वापस चलते हैं, तो इसमें कौन सा आंसर चला गया, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट, फिर ये तो इजी सा हो गया, बेंजाइल कार्बन के पास अगर हाइड्रोजन है तो ये अल्कलाइन के एम एन ओ फोर उसका कार्बोक्सिलिक एसिड बना देता। So answer goes to second, तो इसमें कुछ था ही नहीं। नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं, एच सी एन। तो देखो C double bond O H, H C N का रिएक्शन अगर कराओगे, यहाँ पॉजिटिव यहाँ नेगेटिव, तो ये इधर गया, ये पॉजिटिव इधर, ये नेगेटिव इधर, तो ये हो गया ओ एच एच, यहाँ आ गया सी एन। अब आप देखो ये कायरल हो गया, कायरल हो गया, एक कायरल पे दो बनेगा, एक इसका आर बनेगा, एक एस बनेगा। ऐसे मिक्सचर को क्या बोलते हैं? रेसेमिक, रेसेमिक मिक्सचर। तो रेसेमिक मिक्सचर हो गया। Product would be, product, product would be racemic mixture. Compound पूछता ना तो ऑप्टिकली एक्टिव हो जाता, तब आंसर चला जाता second. Compound is optically active, product is optically inactive because it form racemic mixture. ठीक है, बाकी तो बता ही दिया। नेक्स्ट, एक कंपाउंड सी बताना है, तो देखो पहले तो एल्डिहाइड है, C double bond O H, C H three M G B R, ये हो गया नेगेटिव, ये गया इधर, ये आया इधर, ये बना देगा C H three. Finally water डाल रखा है तो यहाँ पे मैं ओ एच लगा देता हूँ, ये एच आ गया। अब इसमें देखो H two S O four डाल के हीट कर दिया, तो आप जानते हो H plus हीट जब डालते हैं तो ये किसके थ्रू चला जाता है, ई वन मैकेनिज्म, एल्कीन बन जाएगा। तो C H three C H double bond C H two. उसके बाद एच बी ओ करा दिया, hydroboration oxidation, anti Markovnikov alcohol देता है। तो एंटी मार्कोनिकॉफ का मतलब यहां पर आएगा ओ एच, तो देखो C H three C H two C H two O H. अगर यहीं पे ऑक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन करते तो एक जनरल तो बोल ही सकते हैं कम से कम ना। ये बन गया हमारा। अब आप देखो हमारे पास ए ये था और सी ये है, सी ये। अब क्या कह रहा है, अच्छा ए और सी के बारे में ही बात हो रही है, ए और सी। तो ए और सी क्या है, both are alcohol but it is two It is क्या, ये क्या है, सेम चेन लेंथ है बट ये वन पे है, प्रोपेन वन ऑल है, जबकि ये क्या है, प्रोपेन टू ऑल, मतलब ये आपस में क्या हो गए, पोजीशन आइसोमर हो गए। क्या हो गए, पोजीशन है। Same functional group, same chemical formula, same chain length, but position of same group क्या है, डिफरेंट है, that is position isomer. तो उसी में देखो छोटे छोटे कंसेप्ट को उसी में मिला मिला के पूछा है, सवाल इस तरह के ही आते हैं ज्यादा। इसमें देखो हमारे में जैसे दिया एसाइलेशन, स्कॉटन बाउमन रिएक्शन जिसको बोलते हैं, तो ये तो इजी सा ही है। एसाइलेशन एनसीईआरटी में आपको मिल जाएगा। सी डबल बॉन्ड, इसको हटाना ही पड़ेगा। तो इसका रिएक्शन किसके साथ है, C double bond O C L. अब इस पे देखो फिनॉल का रिएक्शन करा दिया, तो देखो ये गया इधर, ये गया इधर। अब उसके बाद ये वापस आएगा और ये Cl निकल लेगा यहां से। तो फाइनली हमारे पास क्या बन जाएगा, देखो C double bond O O P H, C double bond O O P H, ester बन जाएगा, फेनाइल एस्टर टाइप का कुछ बनेगा, ठीक है। तो ऐसा कहां पे है, ऐसा ये ये वाला आ रहा है, बाकी तो नहीं आ रहा। ये आप सोचोगे NaOH का फिर काम क्या था, NaOH का काम था इसमें एसिड बेस रिएक्शन करा के इस पर नेगेटिव लाना, वापस निकल, तो ये बनेगा। तो ये हमारा second answer, acylation, Schotten Baumann reaction. Next, which compound can produce metachlorobenzoic acid by haloform reaction? Haloform reaction कौन देता है? C double bond O M E हो या C O H M E हो, ऐसा कम से कम इतना बोल सकते हैं। तो देखो ये तो नहीं देगा हेलोफॉर्म, ये नहीं देगा हेलोफॉर्म, यही देगा। आंसर हो गया फोर सीधा। देखो C double bond O M E ऐसा लिंक है कि नहीं, मिथाइलेटेड, तो वही हेलोफॉर्म देगा। आंसर हो गया फटाफट। नेक्स्ट, तो मैग्नीशियम के साथ क्या बनाएगा ये, पहला जो रिएक्शन होगा एम ई, वो बनाएगा M G B R, Grignard reagent magnesium dioxide. Water डाल दिया, जब वाटर डालोगे एच थ्री ओ पॉजिटिव तो यहाँ एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, तो ये बना दिया हमारा टॉलुइन बना दिया, टॉलुइन बना दिया। उसके बाद फिर देखो वही के एम एन ओ फोर है, तो हमारे पास बेंजाइल कार्बन के पास हाइड्रोजन है तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड बना दिया, कार्बोक्सिलिक एसिड। वैसे तो कार्बोक्सिलेट आयन बोलना चाहिए क्योंकि बेस है ना, तो इसीलिए देखो फर्दर H प्लस डाला जाता है। तो जब फर्दर H प्लस डालोगे, फर्दर H प्लस जब डालोगे तब ये देता है बेंजोइक एसिड। ठीक है, तो आंसर कौन सा हो गया, third. Next, correct order of KB value है पहले तो। तो आप जानते हो acidic behaviour, acidic behaviour is inversely proportional to the value of Kb, directly proportional to value of Ka, inversely proportional to value of pKa, directly proportional to the value of pKb. तो देखो यहां पे लग रहा है ऑर्थो इफेक्ट, यहां पर भी लग रहा है ऑर्थो इफेक्ट, यहां लग रहा है प्लस आर, यहां कुछ नहीं लग रहा। ऑर्थो इफेक्ट एसिडिक बिहेवियर को बढ़ा देते हैं, Electron donating group acidic behaviour को क्या करते हैं, कम करते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप बढ़ाते हैं। Minus effect, minus R, minus H, minus I, directly proportional to acidic behaviour. तो सबसे ज्यादा जो एसिडिक होगा उसका केबी सबसे कम होगा। तो ये इन डिक्रीजिंग ऑर्डर में तो सबसे ज्यादा केबी किसका होगा, जिसका एसिडिक बिहेवियर कम उसका केबी ज्यादा। तो इनमें देखो ये आर्थो इफेक्ट तो एसिडिक बिहेवियर को बढ़ा देते हैं, ये एसिडिक बिहेवियर को कम कर रहा है because of plus R effect. तो सबसे ज्यादा सबसे कम एसिडिक कौन सा है, एस, मतलब सबसे ज्यादा केबी वैल्यू किसका होगा, एस का। अब एस कहां पे है, देखो इसी में आ ही रहा है। उसके बाद नो डाउट ये होगा, more the ortho effect more the acidic behaviour lesser the KB value. सबसे कम केबी वैल्यू किसका होगा, क्यू का होगा। तो so answer goes to first. Okay, next following reaction, फिर उसी तरह से देखो cross Cannizzaro reaction, it is cross Cannizzaro. तो अब बताओ मोर ए OH का अटैक होना है, OH माइनस का कौन जा, जो ज्यादा रिएक्टिव होगा उसी पर OH न्यूक्लियोफाइल पहले अटैक करेगा ना। तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन का ऑर्डर क्या होता है, लेस बल्कि होना चाहिए, तो न्यूक्लियोफाइल जल्दी अटैक करता है। तो ये देखो यहाँ भी एल्डिहाइड है, यहाँ भी एल्डिहाइड है, but it is less bulky, मतलब मोर रिएक्टिव, मोर रिएक्टिव। तो इसका मतलब OH इस पर अटैक करेगा, जिस पर अटैक करता है उसका तो सॉल्ट बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड, और दूसरे वाले क्या बनता है, अल्कोहल। तो इसका तो देखो अब कहाँ चले, हाँ ये देखो इसका बनाया अल्कोहल और इसका देखो बना दिया हमने सॉल्ट। तो answer goes to second, cross Cannizzaro reaction. Okay, Next, Hofmann bromide reaction, Hofmann bromamide reaction, Hofmann bromamide, Hofmann bromamide reaction, bromamide reaction तो क्या देता है? डिग्रेडेशन प्रोसेस है, मतलब CO को निकाल के इंट्रामोलिकुलर माइग्रेशन के थ्रू प्राइमरी एमीन बनाता है। तो ये CO निकालो यहां से, ये N यहां पर आकर जुड़ जाएगा। तो ऐसा कहां पर है? ये आ जाएगा Hofmann bromamide reaction. Next, ये देखो how many aldol product, तो इसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन है, इसका कार्बोनिल भी है, प्लस इसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन है और इसका भी कार्बोनिल है। तो इसमें हमने डाल दिया डाइल्यूट NaOH। वैसे यहां पर ना, यहां पर स्ट्रक्चरल है, structural only, only structural, stereo नहीं लेना। तो देखो क्या क्या हो सकता है, एक तो इसका सेल्फ हो सकता है, एक इसका खुद का सेल्फ एल्डोल, सेल्फ एल्डोल, फिर उसका इसका नेगेटिव इसके कार्बोनिल पर क्रॉस, या इसका अल्फा नेगेटिव इसके कार्बोनिल पर। तो एक तो इसका सेल्फ बन सकता है एल्डोल, एक इसका सेल्फ एल्डोल, इसका अल्फा कार्बन का अल्फा कार्बन जो नेगेटिव बनाएगा इसके कार्बोनिल के साथ, इसका अल्फा कार्बन इसके कार्बोनिल के साथ। तो कितने पॉसिबिलिटी है? फोर पॉसिबिलिटी है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा? सेकेंड। ठीक है। Next, C2 epimer, C2 glucose देखो क्या होता है, C H O O H O H O H O H H H C H two O H, ये H ये H हो गया। ठीक है, मैं मैनोज बना देता हूं मैं, मैनोज ही सी टू एपीमर होता है, मैनोज, बाकी सब उसी तरह से होते हैं, बाकी सब उसी तरह से। तो मैनोज का स्ट्रक्चर, कहने का मतलब फिशर प्रोजेक्शन में सेम कार्बन पर सेम केमिकल फॉर्मूला के साथ अगर ओरिएंटेशन डिफरेंट हो तो उसको एपीमर बोलते हैं। तो देखो ये फर्स्ट कार्बन है, सॉरी ये फर्स्ट कार्बन है, ये क्या है सेकंड, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है। तो सेकंड पर एक दूसरे का ओरिएंटेशन अलग है कि नहीं, बाकी देखो सब सेम है, तो ऐसा मोनोसैकेराइड, ऐसे मोनोसैकेराइड जिसके सेम कार्बन पर ओरिएंटेशन क्या हो, डिफरेंट हो, तो आपस में क्या होंगे, एपीमर। तो ग्लूकोज और मैनोज होगा सेम का। वैसे तो ग्लूकोज और ग्लैक्टोज भी एपीमर होता है, बट वो सी फोर एपीमर होता है, फोर कार्बन पे इनका अलग अलग होता है। बट हमने क्या पूछा है, सी टू एपीमर, मतलब सेकेंड कार्बन के अराउंड कौन एपिमराइजेशन शो कर रहा है, तो वो कौन सा आएगा, ग्लूकोज और मैनोज। स्ट्रक्चर आपको पता है। Next, how many of the following can mutarotation. तो म्यूटा रोटेशन के लिए क्या होना चाहिए? म्यूटा रोटेशन तो देखो कौन कौन जा सकता है, एक तो monosaccharide, monosaccharide plus reducing, reducing disaccharide. तो मोनोसैकेराइड देखो ग्लूकोज भी है, ग्लैक्टोज भी है, फ्रक्टोज भी है, और रिड्यूसिंग डाइसैकेराइड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग लैक्टोज, लैक्टोज भी होता है और क्या होता है, maltose. Reducing disaccharide. Sucrose reducing नहीं होता, तो माल्टोज आ गया हमारा, लैक्टोज तो चलो है नहीं। ये डाइसैकेराइड, ये पॉलीसैकेराइड है, ये पॉलीसैकेराइड है, ये पॉलीसैकेराइड है। तो आंसर कितना चला गया, one two three four, four answer, चार जा सकते हैं म्यूटा रोटेशन, ठीक है। How many aldose, ketose, furanose, pyranose. तो आप जानते हो एल्डोज कौन सा होता है, ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या है, एक एल्डोज शुगर है, एल्डिहाइड है ना। और फ्रक्टोज क्या है, एक कीटोज है, कीटोज है। तो ग्लूकोज का जो साइक्लिक स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, पायरनोज रिंग होता है, पायरनोज। सिक्स मेंबर्ड रिंग होता है, फाइव कार्बन होता है एक, और ये फाइव मेंबर्ड होता है, इसको क्या बोलते हैं, फ्यूरनोज, फ्यूरनोज रिंग बनाता है। अब आप देखो इसमें one two three four five six, one two three four five six, तो एल्डोज तो इसमें दो हैं, एल्डोज दो हैं, दो दो आ गए। कीटोज तो जीरो है, कीटोज का मतलब फाइव मेंबर्ड रिंग, कोई कीटोन नहीं है, ठीक है भाई, जीरो जीरो। फिर उसके बाद furanose, furanose five membered ring zero, ठीक है, जीरो जीरो। फिर उसके बाद पायरोनोज रिंग टू है, पायरोनोज मतलब सिक्स मेंबर्ड रिंग होता है ना, पायरोनोज रिंग बोलते हैं, टू है, टू है, टू है, सही जा रहे हो। हेमी एसिटल, हेमी एसिटल किसको बोलते हैं, इथरल कार्बन के साथ OH होना चाहिए, इथरल कार्बन के साथ, देखो इथरल कार्बन के साथ ईथर है ना साई, ये ईथर है, ये हेमी एसिटल हो गया। इसमें देखो इथरल कार्बन के साथ OH नहीं, OH तो यहां पर है, जो इस कार्बन का पार्ट नहीं है वो इस कार्बन का पार्ट है। तो कितना है हेमी एसिटल? 1 है। इथरल कार्बन के साथ अगर OH आता है उसके हेमी एसिटल बोलते हैं। तो इस साइड इधर, इस साइड देखो नहीं है, इसके इथरल कार्बन ये है, यहां भी नहीं है, इधर भी नहीं है। तो इसमें ये वाला जो है वो क्या है? हेमी एसिटल है। आंसर कौन सा चला गया? थर्ड। तो जस्ट नोटेशन आपसे पूछ दिया गया। नेक्स्ट, इसमें देख लो, ये एसिड है, एल्कोहल है, H two S O four, esterification हो जाएगा। एस्टरीफिकेशन फर्स्ट क्या है? एस्टरीफिकेशन। तो क्या एस्टर बना लेते हैं एक बार, C H three double bond O O C two H five. उसके बाद देखो तो ग्रिग्नार्ड एजेंट एक्सेस में डाल दिया, C H three M G B R excess में डाल दिया, तो ये नेगेटिव। अब आप देखो ये इधर गया, ये आएगा इधर, ये वापस, ये निकल लिया यहां से, तो क्या बना रहा है देखो, E T, E T double bond O M E, excess में डाल रखा है M E M G B R, तो ये वापस फिर अटैक कर देगा यहाँ पे, ठीक है। तो 3 डिग्री अल्कोहल कुल मिला के बन जाएगा, जिसमें एक ई टी होगा, दो एम ई होगा, एक ई टी दो एम ई के साथ 3 डिग्री अल्कोहल, ये फर्स्ट देखो आ रहा है, एक ई टी दो एम ई के साथ 3 डिग्री अल्कोहल फर्स्ट में ही आ रहा है। Next, consider the following compound which form zwitter ion. Zwitter ion के लिए कंपाउंड के अंदर एसिडिक और बेसिक ग्रुप दोनों होना चाहिए। ग्लाइसिन, ग्लाइसिन आप जानते हो C H two C O O H N H two. Sulphanilic acid, sulphanilic acid S O three H N H two. फिर एंथ्रालिनिक एसिड, एंथ्रालिनिक एसिड इसको बोलते हैं। तो दोस्तों सभी में acid basic group, acid basic group, acid basic group, तो सभी ज्विटर आयन बना सकते हैं। जैसे इसका ज्विटर आयन क्या होगा, C O O negative N H four N H four positive, this is zwitter ion. वैसे इसका नेगेटिव, यहाँ N H three positive, C O negative, N H three positive, all can form zwitter ion. Okay, नेक्स्ट, इसमें क्या पूछा है, देखो ग्लाइसिन है, फिनाइल एलेनिन है और एलेनिन है। कह रहा है which of the following is correct structure of tripeptide, glycine हो, फिनाइल एलेनिन और एलेनिन हो। तो देखो ऐसे कभी हो ना तो स्ट्रक्चर को, एमाइड बॉन्ड को ब्रेक करो। तो एमाइड बॉन्ड, जैसे मैं सीधे आंसर पे आ जाता हूं, बाकी आप ब्रेक करके उसी तरह से देख लीजिएगा। जैसे देखो यहां से ब्रेक किया, फिर ये एमाइड देखो यहां से ब्रेक किया, यस, तो देखो क्या क्या बन रहा है। ये क्या देगा, NH2 CH2, ये इधर HOH, HOH, ठीक है, CH2 COH। तो ग्लाइसिन ही ऑप्टिकली इनएक्टिव अमीनो एसिड होता है। देखो ये बन रहा है, ये वाला देखो क्या बना, NH2 C CH2 PH COOH। तो आप जानते हो फिनाइल एलेनिन में आर की जगह क्या आ जाता है, आर की जगह क्या आता है, CH2PH phenyl alanine में। और एलेनिन में आर की जगह क्या आता है, मिथाइल। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, ये चला जाएगा। आप मिला सकते हैं इसको। तो बिल्कुल एनसीईआरटी में जो चार्ट दिया है अमीनो एसिड का, उसी से, and what is peptide bond, उसी से क्वेश्चन को सेट किया है। उसी तरह से how many different type of amino acid, तो ब्रेक कर लो। देखो अमाइड बॉन्ड ब्रेक किया O H H, amide bond break किया H O H, amide bond break किया एच ओ एच। तो देखो एक अमीनो एसिड ये हो गया, एक अमीनो एसिड ये हो गया, एक अमीनो एसिड ये हो गया, एक अमीनो एसिड ये हो गया। क्या कोई किसी से मैच कर रहा है? कोई भी नहीं कर रहा है। तो आंसर कौन सा चला गया, 4। ठीक है, तो ये दोनों क्वेश्चन उसी चार्ट से बनाए गए थे। यस, तो साथ में एक स्ट्रक्चर भी हो गया। आजकल बहुत पूछ रहा है इससे कि कौन सा कौन अमीनो एसिड है या इस टाइप के क्वेश्चन। नेक्स्ट, सेलुलोज एसीटेट, तो हम जानते हैं, अब इसमें रटे मारने पड़ेंगे, सेमी सेमी सिंथेटिक Polymers, ठीक है। Cellulose acetate, cellulose nitrate, cellulose का नाइट्रेशन कर देते हैं तो cellulose nitrate, cellulose acetate dynamite बनाने में यूज होता है। तो अब ये तो भाई देखो याद रखना पड़ेगा ना। नेक्स्ट चलते हैं।
Which of the following set है ओनली थर्मोप्लास्टिक? थर्मोप्लास्टिक देखो बच्चे, ये तो देखो होता है थर्मोसेटिंग पॉलीमर, ये तो गड़बड़ा गया, ये थर्मोसेटिंग है, इसमें यूरिया फॉर्मल्डिहाइड भी क्या है, थर्मोसेटिंग है। ये देखो होता है फाइबर, तो आंसर कौन सा चला गया, थर्ड। ये सभी होते हैं थर्मोप्लास्टिक। सब ज्यादातर जो एडिशन पॉलीमर होते हैं ना वो थर्मोप्लास्टिक ही होते हैं। तो देखो सब ये एडिशन पॉलीमर है तो वो थर्मोप्लास्टिक ही होते हैं, ठीक है। नायलॉन सिक्स फाइबर होता है, ग्लिप्टल, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड, बैकलाइट, ये सब क्या होते हैं, थर्मोसेटिंग पॉलीमर, खतरनाक, बहुत हार्ड होते हैं ये। एग्जाम्पल जो एनसीईआरटी में उसके बेसिस पर था, था ये। Terylene is condensation polymer of glycol and terephthalic acid, glycol and terephthalic acid. Terephthalic acid ये होता है C O O H, C O O H। Glycol का मतलब C H two O H, C H two O H, तो ये क्या होगा, एस्टर बना देता है, पॉलीएस्टर होता है। टेरिलीन क्या होता है, एक पॉलीएस्टर होता है। और इसी में, और इसी में थैलिक एसिड ले लेता, अगर थैलिक एसिड ले लेता तो ग्लिप्टल हो जाता है। क्या होता है, थैलिक एसिड के साथ एथाइलिन ग्लाइकॉल क्या देता है, ग्लिप्टल, जबकि टेरिप्थैलिक एसिड के साथ क्या देता है, Terylene. Okay, next, which one is biodegradable? Biodegradable कौन कौन से होते हैं? एक तो पी एच बी वी होता है और दूसरा नायलॉन टू कॉमा सिक्स। तो नायलॉन टू कॉमा एक तो ग्लाइसिन होता है, नायलॉन टू सिक्स में क्या होता है, glycine plus amino caproic acid, amino caproic acid, glycine plus amino caproic acid, ये मिलकर बनाते हैं नायलॉन सिक्स सीट। ये एक अमाइड लिंकेज होता है, अमाइड। तो बायोडिग्रेडेबल। पीएचबीवी में क्या होता है, three hydroxy pentanoic acid, three hydroxy butanoic acid. ये क्या होता है composition, three hydroxy butanoic acid plus three hydroxy Three hydroxy pentanoic acid. ये सब कार्बन है, ये सब कार्बन है, ठीक है, ये सब कार्बन, इसका combination. So they are biodegradable in nature. Next चलते हैं 93, which one example of copolymer. एक होता है होमोपॉलीमर, एक होता है कोपॉलीमर। होमोपॉलीमर का मतलब रिपीटिंग यूनिट क्या होते हैं पॉलीमराइजेशन में सेम होते हैं, और कोपॉलीमर में रिपीटिंग यूनिट एक से ज्यादा होते हैं। तो ऐसा किसमें होगा? ये हो गया हमारा ब्यूना एस। ब्यूना एस क्या होता है? Styrene plus one three butadiene, one three butadiene. Styrene क्या होता है? स्टायरीन ये होता है, स्टायरीन एंड वन थ्री ब्यूटाडाइन, तो कोपॉलीमर हो गया। Next, which one is step growth polymer. तो एक होता है चेन ग्रोथ, एक होता है स्टेप ग्रोथ। तो जो एडिशन पॉलीमर होते हैं, एडिशन पॉलीमर वो क्या होते हैं? चेन ग्रोथ, चेन ग्रोथ। और जो कंडेंसेशन होते हैं, कंडेंसेशन उनको क्या बोलते हैं? Step growth. अब इसमें कंडेंसेशन देख लो कौन सा है, नायलॉन। नायलॉन, सभी नायलॉन क्या होते हैं? नायलॉन 6, नायलॉन 2 6, नायलॉन 6 6, वो सभी क्या होते हैं? स्टेप ग्रोथ पॉलीमर होते हैं। और देखो PAN, polyacrylonitrile, polyisoprene, polythene, they are addition polymer, so it is chain growth polymer. तो नायलॉन क्या है? Condensation polymer, that is step growth. Next, natural rubber, ठीक है, नेचुरल रबर क्या होता है? क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन से क्या बनता है? नियोप्रीन। ये नेचुरल रबर बनाता है। ये होता है क्या? Chloroprene. This is chloroprene. Natural rubber is the polymer of chloroprene, और बनता क्या है? नियोप्रीन। बनता क्या है? नियोप्रीन। ये होता है क्या? नियोप्रीन। नेचुरल रबर इसी को बोलते हैं, neoprene. Neoprene is natural rubber, so natural rubber is the polymer of chloroprene. Yes. Next, Bakelite obtain, phenol पर फॉर्मल्डिहाइड का रिएक्शन करा दो। फिनॉल पर जब फॉर्मल्डिहाइड का रिएक्शन कराते हैं तो अगर ये लो कंसंट्रेशन है, लो कंसंट्रेशन तो पहले बनाता है, बनाता है नोवोलैक, और अगर हाई कंसंट्रेशन होगा, if high concentration, if high concentration, तब ये बनाता है बैकेलाइट, जो एक क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है, हार्ड है, थर्मोसेटिंग पॉलीमर है, ठीक है। तो आपको देखा होगा एनसीईआरटी में लिखा है कि बल्ब जो स्विच होते हैं बोर्ड पे वो बनाते बड़े हार्ड होते हैं, नॉन रीयूजेबल होते हैं, दोबारा यूज नहीं कर सकते इसको। Next one, which one is polyamide? तो अभी बताया था नायलॉन सिक्स सिक्स, नायलॉन टू सिक्स, नायलॉन सिक्स, ये सब क्या है? पॉलीएमाइड। नायलॉन सिक्स सिक्स, ठीक है। ये नायलॉन सिक्स सिक्स किससे बनता है वैसे? Adipic acid, adipic acid plus hexamethylene diamine, hexamethylene diamine से, डाइअमीन से, हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन, ये बनाता है नायलॉन सिक्स सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो ये देखो एडिपिक एसिड में क्या होता है, सी ओ एच ग्रुप हो जाता है, हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन C H two six और एन एच टू होता है। अरे इसमें क्या होता है देखो, सी एच टू फोर यहाँ पे आ जाएगा सी ओ ओ एच, तो देखो एच टू ओ निकाल दो तो कौन सा बॉन्ड बनेगा, C double bond O N H C H two six N H, ये इधर गया और इधर हो जाएगा C H two four C double bond O. Nylon six six एक पॉलीएमाइड है, एन एन लग गया, तो ऐसे एमाइड लिंकेज चल। सिक्स सिक्स का मतलब सिक्स कार्बन इसमें भी है, सिक्स कार्बन इसमें भी है, सिक्स कार्बन इसमें भी है, ठीक है। Number of lone pair present in melamine. Melamine क्या होता है? ये एरोमेटिक होता है पहले तो, एन एच टू ये होता है मेलामाइन। तो देखो नंबर ऑफ लोन पेयर कितने हैं, सिक्स लोन पेयर है ना, six lone pair, six lone pair आ जाएगा इसमें मेलामाइन में। नेक्स्ट, तो देखो पहला तो हो गया डाई एजोटाइजेशन। ये क्या हो गया, डाई एजो, ये बता चुका हूं मैं इसलिए मैं जस्ट लिख दे रहा हूं। डाई एजोटाइजेशन तो क्या बनाएगा, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट, क्लोरीन है तो क्लोरीन लगा दो। बॉयल कर दिया एच टू ओ के साथ तो फिनॉल बना देगा, ठीक है। और फिनॉल पर बेंजीन देखो N two positive N two positive, और ये माइल्ड बेसिक मीडियम लिया है तो क्या हो जाएगा, डाई एजोटाइजेशन। ये भी डिस्कस हो चुका है। N double bond N diazotization हो जाएगा, ओ एच। अब पूछा है जो सी है उसमें अनसैचुरेशन कितना है, तो देखो फोर यहां से मिलेगा, फोर यहां से मिलेगा, वन यहां से मिलेगा, तो नाइन डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नाइन डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन। तो अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, which one is most basic. तो देखो इसका लोन पेयर तो रेजोनेंस में है, लोन पेयर रेजोनेंस में है, लोन पेयर रेजोनेंस में है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं है। तो सबसे ज्यादा जल्दी कौन डोनेट करेगा, जिसके पास अवेलेबिलिटी ऑफ लोन पेयर ज्यादा होगा, इसी के पास जाता है। तो मोस्ट बेसिक कौन सा हो गया, ये हो गया। Which of the following statement is not true. तो ग्लूकोज क्या होता है, एल्डोहेक्सोज होता है। अभी स्ट्रक्चर बनाया था हमने, सिक्स कार्बन होते हैं, ऊपर एल्डिहाइड होता है, सही बात है। H I red phosphorus, H I red phosphorus strong reducing agent, अभी बताया था कुछ देर पहले कि अल्कोहल है, कार्बोनिल है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, एल्काइल हैलाइड है, इन सभी को एल्केन में बदल देता है, तो ठीक है। हीटिंग करेंगे ये भी बनेगा। It is it is present in furanose form. Furanose का मतलब है फाइव मेंबर रिंग, जबकि ग्लूकोज किस में एग्जिस्ट करता है, पायरेनोज रिंग, सिक्स मेंबर रिंग में करता है। ये वाला क्या है, गलत है। तो not true कौन सा हो जाएगा, थर्ड। Not true हो गया हमारा third. Next, which of the following reaction glucose can be extend only by side. तो एनसीईआरटी से बिल्कुल उठाया गया है। पेंटा एसिटेट जो ग्लूकोज का होता है, penta acetate of glucose does not react with hydroxyl, तो याद होगा आपको, इजी सा है। Next, in fibrous protein polypeptide chain held together by, again it comes from NCERT, NCERT में सब लिखा है, there is disulphide and hydrogen bond. जो आप बायो वाले हो हमसे ज्यादा जानते होंगे कि पॉलीपेप्टाइड चेन जो फाइब्रस प्रोटीन में होती है, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन से बिल्कुल आपको मिलेगा केमिस्ट्री में, it is held together by disulphide as well as hydrogen bond. तो आंसर कौन सा हो जाएगा, बी और डी, और बी डी कौन सा है, सेकंड में। तो ये थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा।
अब देखो product form when this react with Hinsberg insoluble in NaOH। तो देखो बच्चे 1 degree amine, 1 degree amine Hinsberg क्या होता है, P H S O two C L, इससे रिएक्ट करके क्या बनाता है, R N H S double bond O double bond O P H. और इसके पास ये एसिडिक है तो NaOH में क्या हो जाता है, ये सोल्यूबल हो जाता है। But 2 degree amine, 2 degree amine R two N H, जब इस पर आप P H S O two C L का रिएक्शन कराओगे तो ये R N R S double bond O double bond O ये कुछ इस टाइप का दे देगा। There is no acidic hydrogen, so it does not react with NaOH, so it is insoluble in this. तो आंसर कौन सा चला जाएगा, सेकंड। तो 1 degree 2 degree amine both can react with benzene sulphonic acid, uh, benzene sulfonyl chloride, that is Hinsberg reagent, but the product of 1 degree amine is soluble in NaOH, but product of 2 degree amine is insoluble in NaOH. 3 degree amine does not react. तो ये आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, डिफरेंशिएट कर सकते हैं 1 degree 2 degree 3 degree amine को on the basis of the reagent is Hinsberg reagent. Next देखो, फिर वही देखो आ गया NaNO2HCl। ये आप जानते हो 1 डिग्री अल्काइल अगर एमीन है तो अल्कोहल बनाता है by carbocation mechanism. 1 degree aryl amine है तो क्या बनाता है, benzene diazonium salt if temperature is less than equal to 5 degree centigrade. तो ये तो अल्काइल अमीन हुआ ना, तो देखो ये क्या देखो दे रहा है पीएच, यहां आ जाएगा। कुल मिला के मैं डायरेक्ट बना रहा हूं कार्बोकेटाइन, भाई इसने इसको उड़ा दिया, मैकेनिज्म बताया हुआ है। अब आप जानते हो 1 2 मिथाइल शिफ्ट हो जाएगा, 1 2 methyl shift, 1 2 methyl shift अगर हो गया तो पीएच ये ये इधर आ गया यहाँ पे। अब आप जानते हो वाटर का अटैक हो जाएगा, तो इस पॉइंट पर क्या बनना है, अल्कोहल। ऐसा कहाँ पे है, देखो यहाँ पे है, ये आ जाएगा, ये वाला हमारा मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा। तो मैकेनिज्म एक बार ऑलरेडी मैं डन हो चुका है, बता रखा है हमने, तो इसलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। The coupling reaction of carried out, देखो फिनॉल के साथ होता है माइल्ड बेसिक मीडियम में और एनिलीन के साथ होता है माइल्ड एसिडिक मीडियम में। In mild acidic medium actually benzene diazonium salt exist, ठीक है। तो एनिलीन के साथ माइल्ड एसिडिक मीडियम में, और अगर यही फिनॉल होता है तो किसमें करते हैं, माइल्ड बेसिक मीडियम में।
Next, pick up the incorrect statement about incorrect statement. Glucose exist in two form, two different crystal form, alpha D and beta D. Cyclic structure of alpha, incorrect बताना है, ठीक है, अल्फा डी बीटा डी में होता ही है। Cyclic structure of alpha D glucose and beta glucose और पायरानोज स्ट्रक्चर, ये भी सही है, दो बोथ आर पायरानोज क्योंकि दोनों सिक्स मेंबर ही बनाते हैं। Alpha D glucose and beta glucose enantiomer, यही गलत है, यही गलत है, क्योंकि आप देखते हो अल्फा डी बीटा डी वो हेमी एसिटल पर तो ऊपर नीचे रहता है, लेकिन बाकी जो कायरल पॉइंट होते हैं वो फिक्स ही होते हैं। और जब आप जानते हो एक बाकी कायरल सेंटर फिक्स हो, कम से कम एक पर ओरिएंटेशन डिफरेंट हो, तो वो क्या बनाता है, डायस्टीरियोमर बनाता है, ठीक है। तो ये गलत होगा। इनएंशियोमर ना बना के ये एक्चुअल में क्या बनाएगा, डायस्टीरियोमर बनाएगा, डायस्टीरियोमर बनाएगा। आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं, अल्फा डी बीटा डी पर तो ओरिएंटेशन डिफरेंट रहेगा, अल्फा का मत, अल्फा डी बीटा डी का मतलब OH हेमी एसिटल पर OH का ओरिएंटेशन डिफरेंट है, लेकिन बाकी OH सब देखोगे दोनों में एक ही जगह होंगे, तो एक पर तो आ रहा है ओरिएंटेशन डिफरेंट, बाकी सब फिक्स है। तो ऐसे पेयर को क्या बोलते हैं, डायस्टीरियोमर बोलते हैं, not enantiomer. Enantiomer तब बोलेंगे जब हर कायरल सेंटर पर वो एक दूसरे के क्या हो, अपोजिट हो। नेक्स्ट देखते हैं मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमराइज होकर क्या बनाता है। जैसे देखो मेलामाइन तो हमारा यही हो गया, मेलामाइन तो ये हो गया, ठीक है, N H two N H two N H two, तो formaldehyde, formaldehyde H C double bond O H, तो इसका किसी एक का रिएक्शन कराओ यहाँ, तो पहले इंटरमीडिएट ऐसा कुछ बनता है, N N N N H C H two O H N H two N H two, पहले ये पॉलीमर इंटरमीडिएट बनता है। अब ये पॉलीमराइज जब होता है ना तब वो रेजिन बनता है। तो ऐसा कहाँ पे है, ये थर्ड आंसर हमारा चल जाएगा, बिल्कुल एनसीईआरटी में दिया हुआ है सब। नेक्स्ट चलते हैं, देखो फिर ये लगाया, अब ये टू डिग्री है, तो टू डिग्री एमीन मैकेनिज्म आपको बताया था, एन नाइट्रोसो एमीन देता है, थ्री डिग्री रिएक्ट ही नहीं करता। प्राइमरी एल्काइल अमीन अगर है तो इसके साथ एल्कोहल देगा, प्राइमरी एराइल अमीन है तो क्या देता है, less than equal to five degree centigrade पर क्या देता है, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट। तो ये एन नाइट्रोसो अमीन कौन सा होगा, ये एन नाइट्रोसो अमीन।
येलो ऑयली कंपाउंड, ठीक है, विक्टर मेयर टेस्ट भी बोलते हैं इसको। नेक्स्ट पे चलते हैं, मैच कराना है। टीएनटी क्या होता है? ट्राई नाइट्रोटोलुइन एक्सप्लोसिव। सुक्रालोज क्या है? आर्टिफिशियल स्वीटनर है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? Antacid. Sodium lauryl sulphate क्या है? Cleansing agent. तो मिला लीजिए अब इसमें क्या है, ट्राई नाइट्रोटोलुइन ये क्या होता है? Explosive in nature. Consider the following statement. Analgesic, analgesic आप जानते हो हम लोग खाते हैं दर्द में, ठीक है, ये सही है। एंटीसेप्टिक किल या अरेस्ट, या तो ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करता है, किल कर देता है, या उनके ग्रोथ को क्या करता है, रोक देता है, बिल्कुल सही है। Antihistamine inhibit the action of enzyme, अरे हिस्टामिन का उल्टा, ये भी सही है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा? Third, first second third all are correct. Next, amino acid present in insulin. देखो भाई ये रट्टा मारना है। 51 अमीनो एसिड होते हैं जिसमें अल्फा और बीटा चेन होती है। अल्फा होती है 30 और बीटा होती है 21, and they are held together by what? Disulphide bond, sulphide bond से होता है। खैर 51 याद रखना है आपको ना, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, मैं सोचना कि आउट ऑफ सिलेबस दे दिया, एनसीईआरटी में ही लिखा हुआ है, इसलिए वहां से सीधे चिपकाया। इसमें देखो बेसिक मीडियम है, हमने डाइजोनियम सॉल्ट के साथ क्या देता है, फिनॉल भी डाई बनाता है, एनिलीन भी डाई बनाता है। तो अभी हमने बताया था कि माइल्ड अगर एसिडिक मीडियम है तो किसको सपोर्ट करता है वो, एनिलीन, और बेसिक मीडियम है तो किसको सपोर्ट करता है, फिनॉल। मतलब जो डाई बनेगा बेसिक मीडियम में वो किसके अकॉर्डिंग बनेगा, फिनॉल, ये इसको सपोर्ट करता है। तो यहां पर कहीं हमें डाई बनाना, अब यहां पर देखो डाई कहां बना है, इस पॉइंट में बना। यही माइल्ड एसिडिक मीडियम होता तो इसके अकॉर्डिंग बनाते, मतलब इसके ऑर्थो पर बनाते, ठीक है। Next, number of optical isomer of fructose, तो C H two O H, C double bond O, C H O H, C H O H. तो देखो ये कायरल सेंटर हो गया, ये तो ऑप्टिकल आइसोमर कितना हो गया, टू के पावर एन, टू के पावर थ्री कितना हो जाएगा, एट, एट आंसर। नेक्स्ट करते हैं, the cationic detergent used for hair conditioner. अब ये सब तो याद ही रखना पड़ेगा। देखो ये होता है, ये केटायनिक डिटर्जेंट ही होता है, ये सोडियम लॉरिल सल्फेट या dodecyl benzene sulphonate, both are anionic, और ये यूज होते हैं टूथपेस्ट में, टूथपेस्ट, और ये दोनों क्या है, एनायनिक डिटर्जेंट है, एनायनिक डिटर्जेंट। और ये क्या है, केटायनिक डिटर्जेंट है। और केटायनिक डिटर्जेंट क्या होते हैं, हेयर कॉस्टली होते हैं ये, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल था, याद रखना इसको। Next, Chemical name of vitamin A, S retinol बोलते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड क्या होता है? Vitamin C. इक्विनल क्या होता है? ट्रॉन्कलाइजर होता है। एस्ट्रोन, ये एस्ट्रोजन होता है एक्चुअली, एस्ट्रोजन। और ये क्या होता है? आर्टिफिशियल होता है, आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल ह्यूमन एस्ट्रोजन होता है। आर्टिफिशियल ह्यूमन एस्ट्रोजन को एस्ट्रोन भी बोला जाता है, ठीक है। अब एस्ट्रोजन तो आपको पता ही है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Assume that particular amino acid isoelectric point six है। मान लो कोई अमीनो एसिड है आर, देखो सी हो गया, आर हो गया, एच हो गया। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पर ज्विटर आयन का कंसंट्रेशन क्या होता है? मैक्सिमम होता है। ये ज्विटर आयन बना दिया, लेकिन कह रहा है इन the solution pH one है, मतलब एसिडिक H plus concentration बहुत ज्यादा हो गया। H plus concentration अगर बढ़ाओगे तो वो किससे रिएक्ट कर जाएगा? इस पार्ट से रिएक्ट कर जाएगा कि नहीं कर जाएगा? तो देखो किसमें एग्जिस्ट करने लगेगा फिर वो R C H N H three positive और ये हो जाएगा सी ओ ओ एच, इस फॉर्म में रहेगा because H plus का कंसंट्रेशन ज्यादा, एक केटायनिक फॉर्म में ही रहेगा। Yes, next, isoelectric point of aniline which the consent, तो आपको याद होगा आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पर <clears throat> क्या होता है? ज्विटर आयन का कंसंट्रेशन क्या होता है? मैक्सिमम होता है, ठीक है। या आइसोइलेक्ट्रिक पीएच पर ज्विटर आयन का कंसंट्रेशन क्या होता है? मैक्सिमम होता है। तो देखो वही पूछा है, तो क्या है कि isoelectric point of aniline at which pH maximum concentration, तो जो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट का पीएच होता है ना उसी पर ज्विटर आयन का कंसंट्रेशन क्या होता है? मैक्सिमम। ये डेफिनेशन बेस्ड हो गया, तो आंसर सीधे क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा, क्योंकि आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पीएच दिया हुआ है और वो पूछ रहा है कि बताओ किस पीएच पर ज्विटर आयन का कंसंट्रेशन मैक्सिमम होगा। अरे वो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के पीएच पर ही ज्विटर आयन का कंसंट्रेशन क्या होता है? मैक्सिमम होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सिक्स ही हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, अब तो ये तो रट्टा याद करना, point two percent solution A one percent, तो पॉइंट टू परसेंट क्या होता है? एंटीसेप्टिक। वन परसेंट क्या होता है? अरे ये तो गलत हो गया, पॉइंट टू परसेंट होता है, ये गलत हो गया। पॉइंट टू परसेंट एंटीसेप्टिक होता है और वन परसेंट सोल्यूशन क्या होता है? डिसइंफेक्टेंट होता है। Next one, the molecular force of weakest, सबसे कम किसमें होता है? Thermoplastic, thermoplastic weak van der Waals force आता है थर्मोप्लास्टिक। उससे थोड़ा क्या होता है?
इलेस्टोमर में होता है। आ, नहीं यार ये तो गलत हो गया, एक मिनट। सबसे कम होता है इलेस्टोमर में, इलेस्टोमर में। उसके बाद किसमें होता है? थर्मोप्लास्टिक, एनसीईआरटी में भी है। और सबसे ज्यादा किसमें होता है? फाइबर में। इलेस्टोमर में weak van der Waals force of attraction होता है और फाइबर में उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होता है। और थर्मोप्लास्टिक में जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है वो इन बिटवीन फाइबर और इलेस्टोमर होता है। तो सबसे वीकेस्ट जो होता है वो किसमें होगा? इलेस्टोमर में। ठीक है दोस्तों, तो ये सारा हमारा हो गया। तो बिल्कुल एनसीईआरटी को फोकस करते हुए क्वेश्चन में क्वेश्चन का थोड़ा चेहरा मेरा इधर उधर से थोड़ा बदला हुआ था, ठीक है, बट सारे रिएजेंट सारे कंसेप्ट एनसीईआरटी से ही उठाए गए थे। यस, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन था। अब उम्मीद करता हूं कि इसमें आपको अच्छे भी क्वेश्चन मिले होंगे, थोड़ा दिमाग भी लगाना होगा, डायरेक्ट भी बहुत सारे थे, तो हर तरह के स्टूडेंट को फोकस करके इसको बनाया गया था पेपर को, ठीक है, कि कुछ अच्छा भी मिल जाए, इजी भी मिल जाए, सबका काम हो जाए उसके अंदर। तो उम्मीद करता हूं कि आपका स्कोर काफ़ी अच्छा आया होगा इसमें और कॉन्फिडेंस बिल्डअप भी है। तो इस पेपर को करने के बाद कार्बोनिल से लेके यहाँ तक में ऐसा लगता है कि हाँ हर टाइप का मिल गया, एक बार उसको कर लिया तो आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा, ये जान लीजिए आप, ठीक है। तो बाकी आगे के लिए all the best, thank you very much.